जी नमस्कार, मेरा नाम सनी श्रीवास्तव, स्वागत आपका teachers adda247 के यूट्यूब चैनल पे। तो हाजिर हूं मैं आपके सामने आज के सेशन के साथ, और आज के इस सेशन में आपको पता है हम लोग क्या करने वाले हैं। हम लोग क्लास सिक्स, सेवेंथ और एट्थ की हिस्ट्री का कंप्लीट रिवीजन करने वाले हैं। ठीक, सवालों की संख्या अधिक है तो आज जो है वो जहां एक्सप्लेनेशन देना होगा, लगता होगा कि हाँ यहां पर समझाना जरूरी है, वहां बात की जाएगी, नहीं तो सवाल को थोड़ा तेजी से बढ़ाया जाएगा। ठीक, तो एक बार फटाफट सारे लोग जो है वो हाजिर हो जाइए सेशन के अंदर। जहां जहां आपको शेयर करना है कर दीजिए, अपने स्टेटस पे लगा लीजिए, जो आपको ठीक लगता हो आप करिए, क्योंकि मैं एक बार जब पढ़ाना शुरू कर दूंगा तो मैं फिर ये सब आपसे दोबारा नहीं बोलने वाला। ठीक, जो लोग CTET की प्रिपरेशन कर रहे हैं, जो लोग बिहार में टीचिंग एग्जाम जो होने वाले हैं अगस्त के एंड में, उसकी प्रिपरेशन कर रहे हैं, उनके लिए ये क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है। जो लोग EMRS या D triple S B, T G T, S S T की प्रिपरेशन कर रहे हैं या यूपी वाले एग्जाम्स को टारगेट कर रहे हैं, उनके लिए भी ये क्लास उतनी ही इंपॉर्टेंट है। चाहे आप यूपी टेट की प्रिपरेशन कर रहे हो तो भी आपके लिए क्लास उतनी ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ऑलरेडी इससे पहले कल मैंने एक पेडागॉजी की क्लास ले रखी है, और भी मैंने एक दो क्लासेस ले रखी हैं, अगर आप उनको नहीं देखे हैं तो आप जाके प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। ठीक, देखिए एनसीईआरटी फिल्टर सीरीज में मैंने आपसे बात की थी, और आप किसी भी बैच से जुड़ना चाहें तो आप मेरा कोड इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी डबल वैलिडिटी का ऑफर भी चल रहा है, तो आप Y seven nine three code इस्तेमाल कर सकते हैं। एनसीईआरटी फिल्टर सीरीज के अंदर मैंने जो है वो, सर मैं CTET 6 से 8 वाले में पास हूं, 1 से 5 वाले में नहीं, तो क्या मैं ईएमआरएस का फॉर्म भर सकता? बिल्कुल भर सकते हो बेटा, उसमें 6 से 8 वाला ही चाहिए। तो आज इसका कंप्लीट रिवीजन करेंगे। मैंने एक एक चैप्टर पे फुल डिस्कशन ऑलरेडी इस सीरीज में कर रखा है, पर समहाउ अगर आप में से बहुत सारे लोगों ने ये सीरीज नहीं देख पाए हैं अभी तक, समय के अभाव में आप देर से जागे हैं, तो आज की इस क्लास में अंत तक बने रहिए। इतिहास से जो 15-17 सवाल आने वाले हैं वो आपका कंप्लीट हो जाएगा। इंडियन नेशनल मूवमेंट का मैंने अभी तुरंत थोड़े दिन पहले मैंने उसको करवाया है आप लोगों को, यानी पार्ट नंबर 43 से अगर आप देखेंगे तो मॉडर्न इंडिया का डिस्कशन है, और पार्ट नंबर 50 और 51 जो है आपका इसके फिल्टर सीरीज में पार्ट 51 और 52, इन दोनों को अगर आप देखेंगे तो इसमें मैंने इंडियन नेशनल मूवमेंट डिस्कस किया है। तो मैंने इंडियन नेशनल मूवमेंट को आज की इस क्लास में नहीं रखा है। तो अगर आप इंडियन नेशनल मूवमेंट का कंप्लीट डिस्कशन चाहते हैं तो आप ये वाली दोनों पार्ट जाकर देख लीजिएगा। ठीक, तो अब अगर आप आ गए हो, जुड़ गए हो तो बताइए, हम लोग अपनी आज की कक्षा कर दें आरंभ। ठीक, जल्दी से शेयर वेयर कर दो, 500 प्लस करा दो, शुरू कर देंगे आज की क्लास। ठीक, तो बने रहो साथ में। ठीक है, आज मैंने एसएसटी का मॉक टेस्ट दिया था, कितने नंबर आए?
96 आए। अरे अभी तो देखो मेरी कोशिश है कि आप लोग सब लोग एसएसटी के अंदर कम से कम मिनिमम मिनिमम 45 प्लस आना चाहिए। और यकीन मानिए जिसने एनसीईआरटी फिल्टर सीरीज देखी होगी उसको कोई नहीं रोक सकता, उसको ब्रह्मा उतर जाए तो नहीं रोक सकते। पेडागॉजी के 20 सवाल के 20 सवाल आपके सही कराने की कोशिश करूंगा। 18 तो आप मान के चलिए आप सही करके आएंगे। अगर आपने पेडागॉजी की अब तक जो मैंने तीन क्लासेस ली हैं वो आपने देख ली होंगी तो, और अभी एक दो क्लासेस उसमें मुझे और करानी है आपको। फिर हम लोग 2022-23 वाले ऑनलाइन पेपर जो हुए थे उनको बारी बारी डिस्कस करेंगे, बहुत बढ़िया तैयारी हमारी हो जाएगी। ठीक है, चलिए शुरू किया जाए। तो अगर आपकी अनुमति हो तो आरंभ किया जाए। तैयार हैं आप? <clears throat> बिल्कुल बेटा देख सकते हो निर्मल। हम बेटा बात कर रहे हैं क्लास सिक्स की, क्लास सेवेंथ की और क्लास एट्थ की एनसीईआरटी, इन तीनों की, हमारे अतीत, हमारे अतीत दो और हमारे अतीत भाग तीन, इन कंप्लीट डिस्कशन इस पे करेंगे। तो पहला सवाल आपकी स्क्रीन पे ये रहा। क्या कह रहा है भाई पहले सवाल के अंदर? क्वेश्चन नंबर वन कह रहा है निम्नलिखित में कौन सा सही सुमेलित नहीं है, नॉट करेक्टली मैच बताना है। तो नर्मदा घाटी को कह रहा है कि वहां पर आखेटक और संग्राहक थे, हंटर्स और गैदरर्स की जो बात हमें मिलती है वो नर्मदा घाटी से मिलती है। सुलेमान और किरथर की पहाड़ियों पे कह रहा है कि कृषि और पशुपालन का विकास हुआ। उसके बाद कह रहा है सिंधु और उसकी सहायक नदियां वर्तमान से 2500 वर्ष पूर्व के नगर जो बने वो सिंधु और उसकी सहायक नदियों पर बने, और गारो की पहाड़ियां बनी कहां पर? आरंभिक कृषि पे। एक बात बता दूं आपको, मैंने सवालों में बहुत सारे चेंजेस भी किए हैं, तो अगर तुम रटे होगे सवाल को तो तुम्हारे बहुत सवाल गलत हो जाएंगे, इसलिए सवाल ध्यान से पढ़कर जवाब देना, ठीक है। तो यहां पर जिसने जिसका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा वो एकदम गलत नहीं करेगा, और मैं चाहता नहीं कि आज आप गलत करें, ठीक। तो नर्मदा घाटी में हमें आखेटक और संग्राहक की शुरुआत दिखती है, बिल्कुल सही है। आखेटक उनको कहा गया, हंटरर्स उनको कहा गया जो हंटिंग के थ्रू अपना भोजन क्या करते थे, कलेक्ट करते थे, और धीरे धीरे वो कलेक्ट करने लगे भोजन को तो वो गैदरर्स हो गए। बाद में इनके अंदर स्किल आ जाएगी हंटिंग करने की, तो इनको कुशल संग्राहक कहेंगे। आपने नर्मदा घाटी में नाम भी पढ़ा होगा भीमबेटका, जहां पर इंसान सबसे पहले रहना शुरू किया था, जहां से आपको क्या मिलते हैं, शैलाश्रय के प्रमाण मिलते हैं। सुनते चलिएगा ध्यान से। सुलेमान और किरथर पहाड़ियां, ये मेहरगढ़ वाली बात हो रही है, तो कृषि और पशुपालन का विकास मेहरगढ़ से होता है, ये बात भी बिल्कुल सही है। मेहरगढ़ को हम पहली स्थायी बस्ती कहते हैं, फर्स्ट सेटल्ड कॉलोनी कहते हैं, ये बात भी बिल्कुल सही है। सिंधु और उसकी सहायक नदियां, ये वाला गलत है। क्यों? क्योंकि सिंधु और उसकी सहायक नदियों में सैतालीस सौ साल पहले, सैतालीस सौ साल पहले आरंभिक नगर बने थे, जिनको तुम क्या कहते हो, Indus valley civilization. Indus valley civilization, BPSC वालों कल तुमको ये पढ़ाया है एप्लीकेशन पे, ठीक। 2500 साल पहले के जो नगर बने वो कहां बनेंगे? वो बनेंगे गंगा यमुना दोआब के इलाके में, गंगा यमुना दोआब के इलाके में बनेंगे, जो कि 2500 साल पहले बने। 4700 साल पहले यानी 2700 बीसी के जो नगर बने थे आपके, वो सिंधु और सहायक नदियों और गारो की पहाड़ियों में जो जगह थी उसका नाम था दाओजली हेडिंग, जहां से आपको काष्ठाश्म के औजार मिले हैं, बर्तन मिले हैं और आपको यहां से जेडाइट नाम का पत्थर मिला है। तो नॉर्थ ईस्ट में आरंभिक कृषि के प्रमाण कहां से मिले हैं? उत्तर पूर्व में आरंभिक कृषि के प्रमाण मिले हैं गारो की पहाड़ियों से। ठीक, तो पहले का क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल ठीक है। ये मैप आपको पता होना चाहिए। ये रही सुलेमान पहाड़ियां, ये रही किरथर पहाड़ियां, जहां से आपको एविडेंस मिले हैं किसके? आरंभिक खेती के। विंध्य की पहाड़ियों के उत्तर में आपको चावल के प्रमाण मिले हैं। विंध्य पहाड़ियों के उत्तर में कहां से? कोल्डिहवा से। कोल्डिहवा से चावल की खेती के प्रमाण मिले हैं, महागड़ा से भी प्रमाण मिले हैं और ये गारो की पहाड़ियां हैं जहां पर आरंभिक कृषि आपको मिलती है। अगला कह रहा निम्न में से वह स्थान जहां सबसे पहले चावल उगाया गया, which of the following was the place where rice was first grown? Suleman Kirthar पहाड़ी, विंध्य के उत्तर, गंगा और सोन नदी, सिंधु और सहायक नदी। तो मैंने बता ही दिया आपको। हाँ बेटा बिल्कुल फुल रिवीजन होगा आज, ठीक। बस एक बार क्लास को शेयर करो, एक बार थाउजेंड प्लस ले जाना है आज। तो सुलेमान और किरथर पहाड़ियां, विंध्य के उत्तर, गंगा और सोन नदी, सिंधु और सहायक नदी। तो अभी बता दिया तुमको, अभी मैप में बताया कि विंध्य के उत्तर में कोल्डिहवा नाम की जगह से क्या मिलता है? चावल का प्रमाण मिलता है। तो option number B is the right answer. ठीक, गंगा और सोन नदी के किनारे पहला साम्राज्य बनता है जिसको हम क्या बोलते हैं? मगध साम्राज्य। लगभग कितने साल पहले? 600 बीसी, यानी आज से लगभग 2600 साल पहले। और सिंधु और इसकी सहायक नदियों में क्या बनता है? इंडस वैली सिविलाइजेशन या आरंभिक नगर बने हैं। लगभग कितने साल पहले? लगभग आपके 4700 इयर्स अगो। अगला है, सिंधु को इंडोस और हिंदोस नाम किसने दिया था? केवल ईरानी लोगों द्वारा, केवल यूनानी लोगों द्वारा, यूनानी और ईरानियों द्वारा, या यूनानी ईरानी और अरबों के द्वारा? तो हिंदोस या इंदोस नाम किसने दिया था? हिंदोस या इंदोस नाम किसने दिया था बताइए? हिंदोस या इंदोस नाम किसने दिया था? आपके सामने पोल आ रहा है तो पोल पे आप आंसर देते चलिए। सी में आ रहे हैं हंड्रेड परसेंट लोग, बिल्कुल सही है, शाबाश, ऑप्शन नंबर सी। अगला सवाल है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए, ध्यान से पढ़िएगा, ध्यान से पढ़िएगा। निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। पांडुलिपियां हाथों से लिखी जाती थी जिनमें धार्मिक चिकित्सा और जिनमें धार्मिक चिकित्सा और शासन से संबंधित विषय होते थे। Manuscripts were written by hand which contained subjects related to religion, medicine and governance. और कह रहा अधिकतर पांडुलिपियां ताड़पत्रों पर लिखी गई थी। Most of the manuscripts were written on palm leaves. क्या हो जाएगा आंसर बताओ? पोल का, पोल में आंसर देते चलिए, क्या हो जाएगा आंसर? बिल्कुल ठीक, option number C is the right answer. पांडुलिपियां पाम लीव्स पे और किस पे? बार्क ऑफ बर्च ट्रीज। भुर्ज नामक वृक्ष की छाल पर, भुर्ज वृक्ष की छाल पर लिखी गई थी, जो कि आपके कहां मिलते थे? हिमालय क्षेत्र में मिलते थे, हिमालय रीजन में मिलते थे। मैन्युस्क्रिप्ट हैंड रिटन होती है क्योंकि इसमें मैन्यू जो है ये लैटिन भाषा का शब्द है जिसका मतलब ही होता है हैंड रिटन, जिसका मतलब ही क्या होता है? हैंड रिटन। अगला सवाल, अभिलेखों में सम्मिलित होते थे, इंस्क्रिप्शंस इंक्लूड राजाओं के आदेश, राजाओं द्वारा की गई विजयों का वर्णन, महत्वपूर्ण स्त्री पुरुषों द्वारा कराए गए कार्य। बताइए। नहीं बेटा, ईएमआरएस की वैकेंसी के लिए पेपर टू क्लियर होना चाहिए। बताइए, जवाब दीजिए। अभी तक एक हजार क्रॉस नहीं हुआ, मैं जब तक आज एक हजार क्रॉस नहीं होगा बोलता रहूंगा। <laughs> चलो बताओ, अभिलेखों में सम्मिलित होते थे राजाओं के आदेश, राजाओं द्वारा की गई विजयों का वर्णन, महत्वपूर्ण स्त्री पुरुषों द्वारा कराए गए कार्य। क्या क्या हो जाएगा आंसर? तो राजाओं के आदेश, अभिलेख का मतलब ही होता है आदेश, तो आदेश कौन जारी करेगा? राजा। राजा करेगा तो अपनी बारे में बताएगा, विजयों का वर्णन करेगा, अपने राजा को, राजा प्रजा को क्या करेगा? आदेश देगा। जो इंपॉर्टेंट स्त्री पुरुष थे वो लोग भी अपने कार्य के लिए अभिलेख लिखते थे। तो आंसर क्या हो जाएगा? एक, दो और तीन। याद रखना, महत्वपूर्ण स्त्री पुरुष भी अपने कार्य अभिलेखों के अंदर लिखवाते थे। छप्पन परसेंट लोगों ने डी जवाब दिया है, ये गलत बात है, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आना चाहिए था। नेक्स्ट है, एक तिथि तीन सौ छब्बीस ईसा पूर्व को निम्न में और किन तरीकों से लिखा जा सकता है? जब हम तीन सौ छब्बीस बीसी लिखते हैं तो इसे हम और किन किन तरीकों से लिखते हैं? मैंने आपको बताया था कि हिस्ट्री राइटिंग जो थी वो जीसस क्राइस्ट से स्टार्ट मानी गई। यूरोपियंस ने जब लिखना शुरू किया तो उन्होंने जीसस क्राइस्ट से लिखना शुरू किया और जीसस क्राइस्ट के पहले वाले समय को उन्होंने बिफोर क्राइस्ट कहा और बाद वाले समय को उन्होंने कहा एनो डोमिनी। बाद वाले समय को उन्होंने क्या कहा? एनो डोमिनी, जिसका मतलब होता है ईसा के जन्म के बाद, जिसका मतलब क्या होता है? ईसा के जन्म के बाद, ठीक, जिसको उन्होंने क्या कहना शुरू कर दिया? एडी कहना शुरू कर दिया। तो 326 बीसी को हम और क्या क्या लिख सकते हैं? तो बीसी को अब हम बोलते हैं बिफोर कॉमन एरा भी बोलते हैं, यानी बीसीई भी बोलते हैं और बिफोर प्रेजेंट भी बोलते हैं। ये नहीं होगा, आंसर हो जाएगा एक और तीन, यानी option number D is the right answer. Option number D is the right answer. A वालों बहुत मार पड़ेगी। प्रेजेंट और बिफोर प्रेजेंट भी में भी लिखा जाता है, सीई और बीसीई में भी लिखा जाता है, एडी और बीसी में भी लिखा जाता है, याद रखना। ठीक, अगला इसको पढ़ लो कि अंग्रेजी में बिफोर क्राइस्ट होता है, एडी जिसको हम कहते हैं एनोडोमिनी, दो लैटिन शब्दों से बना है, इसका तात्पर्य है ईसा मसीह के जन्म के वर्ष से। कभी कभी एडी की जगह सीई भी लिखते हैं और बीसी की जगह बीसीई भी लिखते हैं, जिसका मतलब सी का मतलब होता है कॉमन एरा और बीसीई का मतलब होता है बिफोर कॉमन एरा। ठीक, इसी में लास्ट में देखो लिखा है अंग्रेजी के बीपी अक्षर का प्रयोग करते हैं, जिसका मतलब होता है बिफोर प्रेजेंट, वर्तमान से पहले। नेक्स्ट है, आखेटक समुदाय के संग्राहक लोगों की खाना बदोशी का क्या कारण था? वो क्यों एक जगह से दूसरी जगह घूमते रहते थे? वो क्यों एक जगह से दूसरी जगह घूमते रहते थे? उनका कारण क्या था? संसाधन की समाप्ति हो जाना, जानवरों के शिकार हेतु विचरण, वंडरिंग फॉर एनिमल हंट, जल स्रोतों की तलाश, सर्चिंग फॉर वाटर सोर्सेज, और मौसमी प्रवास, यानी एक मौसम में चीजें खत्म हो जाएं तो किसी और सीजन की तलाश में किसी और जगह जाकर चले गए। एक जगह गर्मी पड़ रही है तो दूसरी जगह कुछ और पड़ रहा होगा। तो बिल्कुल ठीक है, option number D right answer. दिमाग में बिठा लो, ये चारों रीजन थे। संसाधन समाप्त होंगे, नए संसाधन की खोज में जाएंगे। जानवरों के शिकार के लिए जिन जानवरों की हंटिंग कर रहे हैं वो हर समय एक जगह नहीं रहेंगे तो दूसरी जगह जाएंगे। पानी खत्म हो जाएगा तो नए रिसोर्सेस की तलाश में जाएंगे और मौसम के लिए भी माइग्रेट करते थे। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा पुरापाषाणिक पुरास्थल है? पैलियोलिथिक आर्कियोलॉजिकल साइट है। ध्यान से पढ़िएगा सवाल, जल्दबाजी नहीं करना है। नमस्कार राजेश जी, सभी लोगों को नमस्कार। कुरनूल, भीमबेटका और हुंसगी, इनमें कौन कौन से पुरापाषाणिक स्थल हैं? केवल दो, दो और तीन, एक और दो, एक दो और तीन। ध्यान से, जल्दबाजी नहीं, ध्यान से बिल्कुल। बहुत बढ़िया, शाबाश। Option number D is the right answer, बिल्कुल सही, D is the right answer. Kurnool कहां है? आंध्र में। क्या मिला है यहां से? राख का अवशेष मिला है। भीमबेटका कहां है? एमपी में। यहां से क्या मिला है आपको? शैलाश्रय और शैल चित्रकारी। गुफाओं में पेंटिंग भी बनी हुई मिली है, किन जानवरों का शिकार करते थे उनकी पेंटिंग, और वहां पर रहते भी थे तो शेल्टर भी मिला है, जिसको हम क्या बोलते हैं? रॉक शेल्टर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Rock shelter. और हुंसगी कहां है? हुंसगी कर्नाटक में है। हुंसगी क्या था? एक आवासीय उद्योग स्थल था। क्या था? आवासीय उद्योग स्थल था, यानी क्या था आपका? Factory cum habitational site, factory cum habitational site था। यहां से चूना पत्थर के बनाए गए औजार मिले हैं, लाइमस्टोन के बनाए गए औजार मिले हैं, और ये तीनों ही क्या हैं? ये तीनों ही पैलियोलिथिक साइट हैं। आपकी बुक में एक इस तरह का फिगर बना हुआ है, यहां पर देखिए ये भीमबेटका है, ठीक, यहां पर हुंसगी है और यहां पर कुरनूल की गुफाएं हैं। ये तीनों आपके क्या हैं? पुरापाषाणिक स्थल हैं। उसी तरह से महागड़ा कोल्डी हवा, बुर्ज होम, मेहरगढ़, चिरांद, दाउजली हेडिंग, और अगर आप नीचे आएंगे तो पय्यमपल्ली और हल्लूर, ये सब क्या हैं? ये सब नियोलिथिक साइट हैं। यहां से एक क्वेश्चन आता ही आता है। अगला सवाल, निम्नलिखित में किस काल में पर्यावरणीय परिवर्तन प्रकट होने लगे? कब पर्यावरणीय बदलाव होने लगा? बताइए, कब पर्यावरणीय बदलाव होने लगा? किस काल में पर्यावरणीय परिवर्तन प्रकट होने लगे? बताइएगा, किस काल में पर्यावरणीय बदलाव होने लगे? पुरा पाषाण, मध्य पाषाण, नवपाषाण, महापाषाण। लगभग 12,000 साल पहले, लगभग आज से 12,000 वर्ष पूर्व क्या होने लगा था? पर्यावरणीय बदलाव होने लगा था। टेम्परेचर बढ़ेगा, रेनफॉल बढ़ेगी, घास के मैदान क्या होंगे? बढ़ेंगे। और जब घास के मैदान बढ़ेंगे तो ऐसे जानवर जो घास खाते हैं वो भी बढ़ेंगे, जैसे हिरन, बारासिंगा ना, खरगोश, इनका शिकार करने के लिए चेंज लाना पड़ेगा। ये सारी चीजें हो रही थी मध्य पाषाण में। तो पत्थर के छोटे छोटे हथियार बनाए गए, यानी माइक्रोलिथ्स बनाए गए, लघु पाषाण बनाए गए। और इसी लघु पाषाण की लंबाई 1 से 8 सेंटीमीटर की होती थी। नए नए औजार बनाए जाएंगे, तीर धनुष, भाला, गुलेल, इस टाइप के क्या बनेंगे? औजार बनेंगे। तो answer to this question is Mesolithic period. Next देखो, निम्नलिखित में कौन सा सही सुमेलित नहीं है, नॉट करेक्टली मैच है। शुतुरमुर्ग का प्रमाण पटने से मिला है, ठीक। मवेशियों के खुरों के निशान महागड़ा से मिले हैं, राख के अवशेष कुरनूल से मिले हैं और शैल चित्रकारी के प्रमाण हल्लूर से मिले हैं। बताओ क्या होगा answer? What should be the right answer? बताओ। मेरा टारगेट है कि मैं आपको कंप्लीट एनसीईआरटी आज की इस क्लास में रिवाइज करा दूं हिस्ट्री, अगले हफ्ते पॉलिटी और उसके अगले हफ्ते ज्योग्राफी, और बीच में पेडागॉजी हम कर ही रहे हैं। आपका टारगेट है कि 1500 प्लस ले जाना है आज। शुतुरमुर्ग का प्रमाण पटने, पटने कहां है? महाराष्ट्र में, बिल्कुल सही है, ठीक। मवेशियों के खुरों के निशान महागड़ा कहां है? यूपी में, बिल्कुल सही है। राख के अवशेष कुरनूल कहां है? आंध्र में, बिल्कुल सही है। गलत क्या हो जाएगा? डी। शैल चित्रकारी के प्रमाण कहां से मिले हैं? भीमबेटका से मिले हैं। हल्लूर से हमें क्या मिला है? ज्वार और बाजरा की खेती के प्रमाण मिले हैं। एक लिस्ट आपको याद रखनी है ये वाली, ठीक। सारा पीडीएफ आपको मिल जाएगा, टेंशन मत लीजिएगा। मेहरगढ़ है पाकिस्तान में, जहां से ये सारी सारी चीजें मिली हैं। कोल्डी हवा यूपी में, यहां से राइस मिला है। महागड़ा यूपी में है, यहां से भी क्या मिला है? राइस। तो राइस के एविडेंस आपको दो जगह से मिलते हैं, कोल्डी हवा और महागड़ा से। हल्लूर आंध्र में है, जहां से millet, cattle, sheep, goat, pig, और पय्यमपल्ली भी आंध्र में है, जहां से ये चीजें हमें मिली हैं। अगला सवाल है, मानव इतिहास की लगभग 99% घटनाएं किस काल में घटित मानी जाती हैं? पूरा पाषाण, मध्य पाषाण, नवपाषाण, महापाषाण। बताइए, what should be the right answer?
<clears throat> लालच करना चाहिए, लालच से आदमी मेहनत करता है। जैसे मैं रात भर बैठ के मेहनत किया हूं ना, तीन एनसीईआरटी का क्रक्स निकालने में कितना सवाल नया नया बनाना पड़ा है, तो मेहनत हुई है ना। तो आप मेरे अंदर लालच है तो आपके अंदर भी है, बताइएगा। तो निन्यानवे प्रतिशत घटनाएं मानी जाती हैं पुरापाषाण में, इसीलिए पुरापाषाण का विभाजन कर दिया गया लोअर पैलियोलिथिक, मिडिल पैलियोलिथिक और अपर पैलियोलिथिक। मानते हैं कि ह्यूमन हिस्ट्री में जितना इंसानों ने सीखा वो सब का सब पुरापाषाण काल में सीखा, बाकी की सारी चीजें जो है वो उसके आगे सिर्फ क्या थी, डेवलपमेंट थी। तो इस काल को तीन भागों में विभाजित किया गया, आरंभिक, मध्य और उत्तर। ठीक है, निन्यानवे प्रतिशत घटनाएं इसी काल में होंगी। ठीक, पाषाण इसलिए बोला जाता है इनको क्योंकि इनके बारे में जानकारी पाषाण से मिलती है, उनके बने उपकरण से मिलती है, इसलिए इनका नाम पाषाण काल रखा गया है। ठीक है, और जिस काल में पर्यावरणीय बदलाव मिलता है उसे मध्य पाषाण युग कहते हैं। ये लगभग बारह हजार साल पहले से दस हजार साल पहले तक माना गया। इसमें छोटे छोटे औजार बनने लगे जिन्हें माइक्रोलिथ या लघु पाषाण कहा गया, जो मैंने अभी आपको पढ़ाया। ठीक है, चलिएगा अगला सवाल, मनुष्य द्वारा उगाई जाने वाली पहली फसल कौन सी थी? Which was the first crop grown by humans? मनुष्य के द्वारा उगाई जाने वाली पहली फसल <clears throat> बताइए। मनुष्य द्वारा उगाई जाने वाली पहली फसल आपको कौन सी मिलती है? चना, कपास, गेहूं और जौ और बाजरा। क्या हो जाएगा आंसर? बहुत बढ़िया, तिरानवे परसेंट लोगों ने सी जवाब दिया। ये सात परसेंट लोग कौन है जो गलत कर रहे हैं भाई? गेहूं और जौ। और मैंने बताया था अगर इनमें से कोई एक पूछे तो आपका जवाब हो जाएगा जौ। बिहार वालों ध्यान दो, यूपी वालों ध्यान दो, अगर एक फसल पूछेगा तो बार्ली हो जाएगा, लेकिन CTET में तो दोनों ही आंसर हो जाता है। ठीक, और अगर पहला एनिमल पूछा जाए कि किसे पहला एनिमल जिसे पालतू बनाया गया, तो वो हो जाएगा वाइल्ड एंसेस्टर्स ऑफ डॉग। ठीक, यहां पर घरेलूकरण की जो प्रक्रिया थी उसमें ऐसे पशुओं का नाम आया सामने जिन्हें हम पालतू बना सकते थे। और जब हम डोमेस्टिकेशन का प्रोसेस बोलते हैं तो पौधे उगाने और जानवरों की देखभाल करने को हम क्या कहते हैं? घरेलूकरण की प्रक्रिया, यानी कृषि और पशुपालन। जब इंसान ये दोनों काम करने लगेगा तो ये क्या कहलाएगा? घरेलूकरण की प्रक्रिया। और ये धीरे धीरे चलेगी, बारह हजार साल पहले शुरू होगी। सबसे पहले गेहूं और जौ उगाई गई और सबसे पहले पालतू बनाए गए जानवरों में कुत्ते के बाद कौन आया? भेड़ और बकरी। तो पहले डॉग होगा, उसके बाद कौन आ जाएगा? शीप एंड गोट, भेड़ और बकरी। आपको मेहरगढ़ से बकरी के दफनाए जाने का प्रमाण भी मिलता है, जिसमें एक व्यक्ति के साथ बकरी को दफनाया गया था। अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता मध्य पाषाण काल से नहीं जुड़ी है? लघु पाषाण उपकरणों का प्रयोग, माइक्रोलिथ का इस्तेमाल, रिवर का यूज करना, नदियों का इस्तेमाल, घास के मैदानों का बढ़ना, ग्रोइंग ऑफ ग्रासलैंड्स, या ऑप्शन नंबर डी कह रहा है पहिए का इस्तेमाल। What should be the right answer? बताइए, पोल में जवाब दीजिए। पोल लगवाया हूं आप लोगों के लिए, पोल में जवाब दीजिए जल्दी से। What should be the right answer? बिल्कुल ठीक है, 89% लोगों ने बिल्कुल सही जवाब दिया है। 11% कौन है भाई? ये मेरे स्टूडेंट नहीं हो सकते। ये क्या हो जाएगा? नियोलिथिक। ये क्या हो जाएगा? नियोलिथिक। जो 11% लोगों ने गलत जवाब दिया है, पूरा सीरीज देख लो या आज की पूरी क्लास देख लो, फिर गलत नहीं करोगे। अगला, मेहरगढ़ से प्राप्त साक्ष्यों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करो। In the context of evidence received from Mehrgarh, क्या हो जाएगा? पहला कह रहा है यहां के लोगों द्वारा मृत्यु के बाद जीवन को मानने का साक्ष्य मिला है, इसका मतलब यहां के लोग लाइफ आफ्टर डेथ में विश्वास करते थे। और फिर कह रहा है यहां से खेती के प्रमाण मिले हैं, evidence of agriculture was found from this site. What should be the right answer? Correct answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल ठीक है, दोनों सही है। मेहरगढ़ से हमें खेती के प्रमाण भी मिलते हैं और मेहरगढ़ में हमें कब्र मिली है जिसमें आदमी के कंकाल के साथ, अभी बताया मैंने आपको, बकरी भी रखी गई है। तो माना जाता होगा कि शायद ये खाना वाना खाएगा, इसको भूख वूख लगेगी, क्योंकि हमें बर्तन वर्तन भी उसके अंदर मिले हैं। नेक्स्ट है, गर्तवास के संबंध में सत्य नहीं है। Consider in relation to pit house, consider the statement which is not correct. ध्यान से ऑप्शन पढ़ के, गर्तवास का तात्पर्य था गड्ढे से नीचे बनाया गया आवास, गड्ढे में बनाया गया घर। गर्तवास का साक्ष्य हमें बुर्जहोम से मिला है। बताइए, गर्तवास का साक्ष्य हमें बुर्जहोम से मिला है, कौन सा सत्य नहीं है? अरे जवाब देने से पहले मालिक प्रणाम स्वीकार करिए, ध्यान से पढ़ लीजिए कौन सा सत्य नहीं है। एक, दो, दोनों सत्य नहीं है, दोनों में से कोई, यानी दोनों सत्य है। क्या हो जाएगा बताइए? हाँ बेटा पता है, बात तो सही है। तो answer to this question is none of these ना भाई, पहला भी सही है और दूसरा भी सही है, तो आंसर क्या हो जाएगा? डी। आंसर क्या हो जाएगा? डी। ठीक है, पहला भी सही है, गर्तवास का साक्ष्य हमें बुर्जहोम से मिलता है, सही बात है, कश्मीर में। और गर्तवास का मतलब ही क्या होता है? पिट हाउस का मतलब होता है गड्ढे में बनाया गया घर। यहां से हमको चूल्हे के अवशेष भी मिले हैं, यानी यहां पर आग जलाई जाती रही होगी, घर के अंदर भी और घर के ऊपर भी, ऊपर बाहर अंदर बाहर दोनों से राख के अवशेष भी मिले हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। हड़प्पा सभ्यता के नगरों में पश्चिमी भाग को नगर दुर्ग और पूर्वी भाग को निचला नगर कहा गया था। ठीक, ईस्टर्न पार्ट को क्या कहा गया? कह रहा है कि पश्चिमी भाग को क्या कहा गया? नगर दुर्ग, और ईस्टर्न पार्ट को निचला नगर कहा गया।
पश्चिमी भाग पूर्वी भाग की अपेक्षा छोटा था और महत्वपूर्ण इमारतें इसी भाग में थी। बताइए, <clears throat> ध्यान से पढ़ के जवाब देना है। तो 16 का आंसर हो जाएगा सी, बिल्कुल ठीक है। वेस्टर्न साइड को हम कहते थे सिटाडेल, जहां पर शासक वर्ग के लोग रहते थे। ये चारों तरफ से घिरा होता था। ज्यादातर नगरों का विभाजन दो भाग में हुआ है। एकमात्र इसका जो अपवाद है वो क्या है, धौलावीरा, जिसका विभाजन तीन भाग में हुआ है। यहां पर कहते थे निचला नगर, यहां पर आम जनता रहती थी, यहां पर कॉमन पीपल रहते थे। ठीक, अगला सवाल, सत्य कथन चुने। मोहनजोदारो से महान स्नानागार का साक्ष्य मिला है। इस स्नानागार को बनाने में पकी हुई ईंटों का इस्तेमाल हुआ है। क्या हो जाएगा answer? What should be the right answer? <clears throat> बताओ, what should be the right answer? <coughs> पोल आ तो गया सी, 97% लोग सही हो, एक और दो दोनों सही है। महान स्नानागार का एविडेंस मोहनजोदारो से, इसको बनाने में पकी हुई ईंट का इस्तेमाल किया गया और प्लास्टर में इसमें नेचुरल टार या चारकोल का भी यूज किया गया ताकि क्या किया जा सके, पानी का रिसाव रोका जा सके, ताकि क्या किया जा सके, पानी का रिसाव रोका जा सके। ठीक, पकी हुई ईंट से बना था, स्पेशल ओकेजन्स में यूज होता रहा होगा। अगला है, सिंधु घाटी सभ्यता में निम्नलिखित में किस स्थान पर भंडार गृह नहीं पाया गया है? नॉट बताना है, ध्यान से जल्दबाजी मत कर देना, नॉट बताना है। Harappa, Mohenjodaro, Kalibangan, Lothal. Which of the following places was the store house not found in Indus Valley civilization? Sindhu घाटी सभ्यता में निम्नलिखित में से किस स्थान पर भंडार गृह नहीं पाया गया था? बताइए, जवाब दीजिए। तो कहां कहां से स्टोर हाउस मिला था? स्टोर हाउस कहां कहां से मिला था? 1296 हो गए हैं, 1320 हो गए, ठीक है, 1500 चाहिए आज। सिंधु घाटी सभ्यता में निम्नलिखित में कहां कहां नहीं मिला? हड़प्पा से मिला, मोहनजोदारो से मिला, लोथल से मिला, कालीबंगा से नहीं मिला। तो आंसर क्या हो जाएगा? सी। और यह भी याद रखना कि कालीबंगा और लोथल, कालीबंगा और लोथल, यहां से क्या मिला था? यहां से हमें अग्निवेदिका के प्रमाण मिले हैं, अग्निवेदिका के प्रमाण मिले हैं। लोथल से हमको डॉकयार्ड भी मिलता है, लोथल से हमें डॉकयार्ड भी मिला था। कालीबंगा से जुता हुआ खेत मिला था, जुता हुआ खेत मिला था। मोहनजोदारो से बहुत कुछ मिला है, हड़प्पा से भी बहुत कुछ मिला है। अगला सवाल, सार्वजनिक कार्यक्रम का मैदान यानी एक फील्ड, लकड़ी में जड़ा पत्थर यानी साइन बोर्ड, शहर का तीन भागों में विभाजन, कौन सा लक्षण जो है ये किस शहर की पहचान करता है? ये लक्षण किन शहर की पहचान करते हैं हड़प्पा सभ्यता के? साइन बोर्ड, साइन बोर्ड एक फील्ड टाइप की चीज यानी आपका कोलोजियम टाइप की चीज और तीन पार्ट में डिवीजन। किसकी बात हो रही है यहां पे? किसकी बात हो रही है यहां पे? ऑप्शन नंबर डी धौलावीरा, बिल्कुल ठीक, ऑप्शन नंबर डी धौलावीरा, बहुत बढ़िया। ये इस तरह का साइन बोर्ड मिला है जो लकड़ी में पत्थर जड़ के मिला हुआ है, स्टेडियम का प्रमाण मिलता है, यहां से जलाशय भी मिला है, रिजर्वायर भी मिला है, याद रखिएगा जलाशय का प्रमाण भी मिला है, और शहर का तीन भाग में विभाजन भी, तीन पार्ट में विभाजन भी देखने को हमें मिलता है। अगला सवाल, निम्नलिखित में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। Consider the following statement. Faience एक कृत्रिम रूप से उत्पादित सामग्री है जिसका उपयोग सिंधु घाटी सभ्यता में किया गया था। Faience is an artificially produced material that was used in Indus Valley civilization. Faience was used to make small pots. Faience का इस्तेमाल छोटे बर्तनों को बनाने के लिए किया जाता है। बताओ क्या हो जाएगा जवाब? What should be the right answer? बिल्कुल ठीक है, option number C is the right answer. Faience कृत्रिम पत्थर था और किससे बना होता था ये? क्वार्ट्ज प्लस सैंड, इनसे बना था। इसमें गोंद डालकर इसे क्या करते थे, आटे की तरह गूंथ के सूखने के लिए छोड़ देते थे। ये कुछ कुछ ऐसा दिखता था जब बिल्कुल पक के तैयार हो चुका होता था। तो पत्थर और शंख प्राकृतिक तौर पे पाए जाते हैं, लेकिन फेयंस को कृत्रिम रूप से बनाया जाता था। बालू या स्फटिक पत्थरों के चूर्ण को गोंद में मिलाकर उससे वस्तुएं बनाई जाती थी। क्या क्या बनता था? मनके, चूड़ियां, बाल और छोटे बर्तन। मनके बनाने का जो कारखाना मिला है वो कहां से मिला है? लोथल से मिला है। लोथल के अलावा चान्हूदारो नाम की जगह है, वहां से भी हमें बीड फैक्ट्री मिली है। अगला है, कढ़ाईदार वस्त्र पहने हुए व्यक्ति की मूर्ति किस स्थल से मिली है? गलत मत करना, मुंडा फोड़ दूंगा मार के, बता दे रहा हूं, शेयर करो एक बार। कढ़ाईदार वस्त्र पहने हुए व्यक्ति की मूर्ति किस स्थल से मिली है? एम्ब्रॉयडर्ड क्लोथ पहने हुए व्यक्ति की मूर्ति किससे मिली है, बताइए। <coughs> अरे कोई बात नहीं, तुम लोग यहां जवाब दो, मैं देख रहा हूं ना, मेरे से बड़ा पोल कौन है। चलो बताओ। बीपीएससी वाले नहीं आए तो अपना नुकसान किए हैं, क्या करें हम। ठीक, हड़प्पा, मोहनजोदारो, लोथल, कालीबंगा, तो कहां से मिला है? मोहनजोदारो से। इसे हम क्या कहते हैं? इसे हम बियर्डेड मॉन्क भी कहते हैं, दाढ़ी वाले, दाढ़ी वाले साधु की दाढ़ी वाले साधु की मूर्ति। ध्यान से देखोगे इसको तो कुछ कुछ नरेंद्र मोदी जी की तरह लगता है, गुजरात वाले जो हमारे भाई साहब हैं वहां की तरह लगता है। और इसने कढ़ाईदार वस्त्र पहना हुआ है, जिससे आप पता चल सकता है कि कपड़े का उत्पादन भी होता रहा होगा, कपड़ा उत्पादन भी होता रहा होगा। ठीक, ये पत्थर की बनी हुई मूर्ति है, पत्थर की बनी हुई मूर्ति है। अगला सवाल, निम्नलिखित कथनों में कौन सा सत्य है बताना है। Which of the following statement is true, बताइए। कह रहा है सिंधु घाटी सभ्यता के लोग माप के बारे में जानते थे, इस सभ्यता के लोग चांदी के बारे में जानते थे, इस सभ्यता के लोगों को कपास की खेती का ज्ञान था। बताइए क्या हो जाएगा जवाब? What should be the right answer? बताओ जल्दी जल्दी, what should be the right answer? आगे सारे ठीक है, बाकियों को बुलाओ। सारे आगे तो नंबर कैसे टिक गया है। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग माप के बारे में जानते थे, बिल्कुल जानते थे। हमें बाट मिले हैं जो कि चर्ट नाम के पत्थर से बने थे। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग चांदी के बारे में जानते थे, बिल्कुल। हमें मोहनजोदारो से चांदी के फूलदान का टुकड़ा मिला है। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग कपास के बारे में जानते थे, बिल्कुल। कपास को क्या कहते थे? सिंडन। हमें मोहनजोदारो से कपड़ा भी मिला है, कपड़े का टुकड़ा भी हमें मोहनजोदारो से मिला है। तो आंसर क्या हो जाएगा? वन टू एंड थ्री सारा सही है। अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? सोना कर्नाटक, तांबा राजस्थान, टिन अफगानिस्तान, कीमती पत्थर तमिलनाडु। पहले भी करा चुका हूं, गलत मत करना, गलत मत करना। सिंधु घाटी सभ्यता में व्यापार, सिंधु घाटी सभ्यता में व्यापार, ट्रेड, सिंधु घाटी सभ्यता में ट्रेड के बारे में यह बताना है। सोना कर्नाटक से आता था, तांबा राजस्थान से आता था, राजस्थान के अलावा ओमान नाम की जगह थी वहां से भी आता था, ठीक। टिन अफगानिस्तान के साथ साथ ईरान से भी मंगाया जाता था। और कीमती पत्थर कहां से आता था? गुजरात से। कीमती पत्थर कहां से आता था? गुजरात से। तो answer to this question is option number D. अगला सवाल देखिएगा, निम्न में से उन देवताओं की पहचान कीजिए जिसका उल्लेख ऋग्वेद में है। Identify the following deities mentioned in Rigveda. बताइएगा, उन देवताओं की पहचान कीजिए जिसका उल्लेख ऋग्वेद में है। इंद्र, अग्नि, ब्रह्मा, ब्रह्मा, विष्णु, महेश, सोम, इंद्र, विष्णु, इंद्र, सोम, अग्नि। तो बिल्कुल ठीक है, ऑप्शन नंबर डी, इंद्र युद्ध का देवता, सोम ड्रिंक था, और अग्नि आग का देवता था, जिसे mediator between humans and gods भी माना जाता था, ईश्वर और मनुष्य के बीच का मध्यस्थ। इंद्र युद्ध का देवता था, इंद्र को पुरंदर भी कहते थे। यह अपने वज्र से प्रहार करके किलों को तोड़ देता था। इनके अलावा एक और देवता था जिसको हम वरुण कहते हैं। ये चार देवता बहुत इंपॉर्टेंट है। वरुण नैतिकता का देवता था, वरुण नैतिक। ये जो एक्स्ट्रा बता रहा हूं CTET वालों के लिए नहीं बता रहा हूं, ये बिहार वालों के लिए, यूपी टेट वालों के लिए ही बता रहा हूं। तो क्लास में रहो, हाजिरी लगाओ कि हम हैं, ठीक। चलो अगला, निम्नलिखित कथनों में कौन सा सत्य नहीं है? ऋग्वेद में एक हजार से अधिक सूक्त लिखे गए हैं तथा उसकी भाषा संस्कृत है। ऋग्वेद में दस्यु नामक आर्य कबीले की चर्चा है जिसने भरतवंश को पराजित किया। ऋग्वेद में कुछ प्रार्थनाओं की रचना महिलाओं द्वारा भी की गई। ऋग्वेद में देवताओं के साथ देवियों का भी उल्लेख किया गया है। क्या हो जाएगा आंसर? क्या हो जाएगा आंसर? कौन सा सत्य नहीं है, not true बताना है, बताइए। एक हजार से अधिक प्रार्थनाएं हैं, सूक्त लिखा गया है। सूक्त का मतलब क्या होता है? सूक्त का मतलब होता है वेल सेड, अच्छी तरह से बोला गया। कितनी प्रार्थनाएं हैं? एक हजार अट्ठाईस सूक्त हैं, दस हजार से अधिक श्लोक हैं। ऋग्वेद में दस्यु नाम के कबीले की चर्चा है जो भरतवंश को पराजित करेगा, नहीं। दस्यु कौन थे यहाँ के? दास या दस्यु, जो कि लोकल ट्राइब थे जिनको आर्यंस ने क्या किया था? हराया था। आर्यों के जिन लोगों के नाम आते हैं उनमें भरत, पुरु, यदु एटसेट्रा ये नाम आते हैं। इनको जन बोलते थे, जन या विष बोलते थे। भरत जन, पुरु जन, जिसका मतलब होता था पीपल या फिर कम्युनिटी, लोग या समुदाय, जिसका मतलब क्या होता था? लोग या समुदाय। तो answer to this question is option number B. Rigveda में कुछ प्रार्थनाओं की रचना महिलाओं द्वारा भी की गई है। घोषा, अपाला, इस तरह के नाम मिलेंगे। देवताओं के साथ देवियों का भी उल्लेख है। अगला सवाल, निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। Consider the following statement. Rigveda की रचना लगभग पैंतीस सौ साल पहले संस्कृत भाषा में की गई। वेदों में वर्णित प्रथाएं अवेस्ता नाम के एक ईरानी पुस्तक के समान हैं। इसमें एक हजार से अधिक प्रार्थनाएं हैं जिन्हें सूक्त कहा जाता था। जल्दी बताइए क्या हो जाएगा जवाब? <clears throat> हाँ सिमू, ठीक है बेटा, चलो जवाब दो, क्या हो जाएगा जवाब? एनर्जी डाउन कैसे हो गई भाई, कैसे शेयरिंग रुक गई है? ऋग्वेद की रचना तीन पैंतीस सौ साल पहले, अराउंड 1500 बीसी, किसमें की गई? संस्कृत भाषा में की गई, बिल्कुल सही। अवेस्ता नाम की ईरानी पुस्तक जींद अवेस्ता, बहुत सारे वर्ड क्या हैं? सेम हैं, जो यहां पर हुए हैं वो वहां पर हुए हैं वर्णित, ये भी ठीक है। और ये तो अभी पढ़े ही कि ये भी सही है, एक हजार से अधिक प्रार्थनाएं जिनको सूक्त कहते हैं। तो answer to this question is one, two and three. अगला सवाल, निम्न में से किस ऋषि द्वारा सतलज और व्यास नदियों की पूजा का उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है? The worship of river Satluj and Vyas by which of the following sages is mentioned in Rigveda? Vashishtha, Vishwamitra, Janak, Shukracharya. बताइए। <coughs> सतलज और व्यास नदियों की पूजा का उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है किस ऋषि द्वारा, किसने पूजा की है? Option number B is the right answer, Vishwamitra द्वारा मिलता है। इन्होंने सतलज और व्यास नदियों को क्या बोला? गाय और घोड़े से तुलना की है इनकी, और इनको क्या बोला है? इनको देवियां बोला है। नदियों को क्या कह के संबोधित किया है? देवियां कह के संबोधित किया है। अगला सवाल, वैदिक काल के विषय में निम्नलिखित कथनों में कौन सा सत्य नहीं है? युद्ध में जीते गए धन का कुछ हिस्सा राजा अपने पास रख लेता था और कुछ हिस्सा पुरोहित को दे देता था। ऐसे व्यक्ति को राजा के रूप में चुना जाता था जो कुशल योद्धा हो। राजा का पद अनुवांशिक नहीं था। राजा को स्थायी रूप से कर वसूलने का अधिकार था। बताओ। SST by Sunny sir बेटा, SST by Sunny sir आप टाइप करोगे तो सब कुछ आपको इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। चलिए बताइए, युद्ध में जीते गए धन का कुछ हिस्सा राजा अपने पास रख लेता था और कुछ हिस्सा पुरोहित को देते थे, तो बाकी लोगों में बांट दिया जाता था। बिल्कुल ठीक। ऐसे व्यक्ति जो राजा के रूप में चुना जाता था उसका कुशल योद्धा, क्योंकि वो रक्षा करने का काम करता था। राजा का पद आनुवंशिक नहीं था, बिल्कुल सही है। राजा के ऊपर तरह तरह की समितियों का कंट्रोल था। आपने सुना होगा सभा, समिति, विदथ, गण, इस टाइप की छोटी छोटी कमेटी थी जो राजा के ऊपर कंट्रोल रखती थी। राजा स्थायी रूप से कर नहीं वसूलता था। कर प्रणाली कब शुरू हुई थी? स्थायी रूप से कर प्रणाली शुरू होगी महाजनपद में। इस समय लोग राजा को क्या करते थे? विलिंगली टैक्स देते थे, स्वेच्छा से कर देते थे, वो फोर्स नहीं करता था। तो answer to this question is option number D, C वालों ध्यान से। अगला सवाल देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। निम्नलिखित कथन पर विचार करिए। इनाम गांव घोड़ नदी पर स्थित एक स्थल है जो भीमा की सहायक नदी है। कह रहा है यहां वयस्कों को आमतौर पर जमीन में सीधा दफनाया जाता था, उत्तर की ओर सिर करके दफनाया जाता था। मतलब यहां जो आ, जो भी हमें यहां पे बरियल मिला है उसमें सिर उत्तर की तरफ है और इनाम गांव घोड़ नदी पर स्थित है जो कि भीमा की क्या है, एक सहायक नदी है।
बताइए। बिल्कुल ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। अगर आप देखोगे ये महापाषाण काल से रिलेटेड है। इसमें पोर्ट होल होता था जिसमें लोग आते थे और इसके इर्द गिर्द ये क्या किए गए हैं, बड़े बड़े पत्थर लगा दिए गए जिससे पहचान की जा सके, आइडेंटिफाई किया जा सके। और ये आपको जो यहां पर दो साइड देखने को मिल रहे हैं, ब्रह्मगिरी और आदि चन्नलूर, ठीक, और इनाम गांव, ये तीनों साइड जो है वो मेगालिथिक से जुड़े हुए हैं। ब्रह्मगिरी से 33 सोने के मनके मिले थे, 33 सोने के मनके मिले थे, जबकि इनाम गांव से हमें बरियल मिलता है जिसमें व्यक्ति को उत्तर की ओर सिर करके दफनाया गया था। अगला सवाल, निम्न में कौन सा अधिकारी अश्वमेध यज्ञ के अवसर पर राजा की उपलब्धियों का वाचन करता था? Which of the following officials recited the achievement of the king on the occasion of Ashwamedha Yajna? पुरोहित, सेनानी, सारथी, उपरोक्त में से कोई नहीं। क्या हो जाएगा जवाब? पुरोहित, सेनानी, सारथी, उपरोक्त में से कोई नहीं। कौन अश्वमेध यज्ञ के अवसर पर राजा की उपलब्धियों के बारे में बताता था? तो answer to this question is option number C, सारथी, क्योंकि सारथी युद्ध में राजा के साथ रहेगा इसलिए वही उसके बारे में बताएगा। राजा को एक सिंहासन पे बिठाया जाता था जो कि बाघ की खाल से बना होता था, बाघ की खाल से बना होता था, टाइगर स्किन से बना होता था। इसे सात पवित्र नदियों के जल से, सात पवित्र नदियों के जल से नहलाया जाता था अश्वमेध यज्ञ के दौरान। जितने राजाओं को यह हराया होता था वो सारे राजा इस यज्ञ में भाग लेते थे। ठीक, चलो नेक्स्ट सवाल, निम्न कथनों पर विचार करो। वैदिक काल में चित्रित धूसर मिट्टी के बर्तनों का निर्माण किया जाता था। इंग्लिश में क्या बोलते हैं? Pots were made in Vedic period painted grey ware, short form में बोलते हैं पीजीडब्ल्यू। इन बर्तनों पर ज्यामितीय आकृतियों के रूप में चित्रकारी की गई है। These grey pots had painted design, usually geometric figures. What should be the right answer? What should be the right answer? <coughs> बिल्कुल ठीक है, option number C, both statements are true. याद रखिएगा पीजीडब्ल्यू वैदिक काल से जुड़ा हुआ है। पीजीडब्ल्यू किससे जुड़ा हुआ है? वैदिक काल से। इसी तरह से लाल मिट्टी के बर्तन रेड वेयर जुड़े हुए हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन से। इसी तरह से ब्लैक एंड रेड वेयर जुड़े हुए हैं महापाषाण काल से, महापाषाण काल से, ठीक, मेगालिथिक पीरियड से। किससे जुड़े हुए हैं?
मेगालिथिक पीरियड और नियोलिथिक में भी मिलते हैं। वैसे अगर आपसे क्वेश्चन आ जाए तो आप मेगालिथिक लगाना। और NBPW northern black polished ware, ये जुड़े हुए हैं मौर्य काल से। ठीक, ऐसे भी सवाल आपसे पूछा जा सकता है, मैंने पहले भी बताया है, रिवीजन करा रहा हूं, बता दे रहा हूं, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला सवाल, निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। लगभग 2500 वर्ष पूर्व आहत सिक्कों का निर्माण किया गया। ये सिक्के चांदी और तांबे के बने होते थे। अराउंड 2500 इयर्स अगो आहत सिक्के, punch marked coins, punch marked coins, these coins were made of silver and copper, चांदी के बने होते थे, तांबे के बने होते थे। केवल एक सत्य, केवल दो सत्य, दोनों सत्य या दोनों असत्य। बिल्कुल ठीक है, option number C is the right answer, both statements are true. आहत सिक्के 2500 साल पहले बनेंगे, चांदी और तांबे के बनेंगे। ये वर्गाकार भी हैं, ये आयताकार भी हैं और ये वृत्ताकार भी हैं, सर्कल शेप में भी मिले हुए हैं। और इन सिक्कों पर चित्र बने होते थे, किसके? हाथी, वृक्ष, मछली एटसेट्रा, अर्धचंद्र एटसेट्रा चित्र भी बने होते थे, राजा वाजा के फिगर नहीं बने थे इस पे। अगला सवाल, अजात शत्रु ने अपने किस मंत्री को वज्जी पर आक्रमण करने की सलाह हेतु बुद्ध के पास भेजा था? बताओ, अजात शत्रु ने अपने किस मंत्री को वज्जी पे आक्रमण करने की सलाह हेतु बुद्ध के पास भेजा था? यह वर्णन दिया गया है दीघ निकाय में। यह वर्णन किसमें दिया गया है? दीघ निकाय। यह वर्णन किसमें दिया गया है? दीघ निकाय में दिया गया। कौटिल्य, जीवक, वर्षकार, राधागुप्त। किसे भेजा था? वर्षकार या वस्साकर भी नाम था, वस्साकार भी, इसको प्राकृत में वस्साकार भी कहते हैं। तो ये जाकर बोलता है, बुद्ध के पास बातचीत करता है, फिर वहां से आइडिया लेकर आता है कि हमें वज्जी पे अटैक करना है। ठीक, कौटिल्य किसका मिनिस्टर था? चंद्रगुप्त मौर्य का। ठीक, जीवक किसके दरबार में था? जीवक था बिंबिसार के दरबार में, बिंबिसार के दरबार में। और राधागुप्त किसका मंत्री था? राधागुप्त बिंदुसार का मंत्री था। राधागुप्त किसका मंत्री था? बिंदुसार का मंत्री था। अगला सवाल, निम्नलिखित विवरणों पर विचार करिए, कंसिडर द फॉलोइंग डिटेल्स। महाजनपद के दौरान राजाओं ने नियमित रूप से कर वसूलना आरंभ किया। विष्टि एक प्रकार का कर था जिसे जबरन श्रम के रूप में एकत्र किया जाता था। तो कर प्रणाली कहां शुरू हुई? महाजनपद के दौरान। और विष्टि क्या था? फोर्स्ड लेबर था, जबरन श्रम था। क्या हो जाएगा जवाब? <clears throat> बताओ। जिन लोगों ने शुरू से देखी हुई है सीरीज, भाई एक बार कमेंट करके बताओ क्या लग रहा है, हो रही हो गई है बढ़िया तैयारी हो रही है कि नहीं हो रही है, फायदा मिला कि नहीं मिला?
और खबरदार अगर लिखे कि नहीं मिला, बहुत मारेंगे, बता दे रहे हैं। Please tell me punch marked coins महाजनपद पीरियड में भी थे, वहीं से शुरू होंगे बेटा। 2500 साल पहले का मतलब क्या हो गया कि महाजनपद, अभी तो बताया बेटा महाजनपद में ही सबसे पहले आएंगे, पहले कॉइन्स इसी समय आएंगे। ठीक है, पहला भी सही है, दूसरा भी सही है। विष्टि जबरन श्रम था और इस समय आपको एक कर मिलता है जिसे हम भाग बोलते हैं। क्या बोलते हैं? भाग बोलते हैं। भाग क्या था? One by six of production, one by six of production, उपज का एक बटा छह, उपज का एक बटा छह भाग जो राजा को दिया जाता था टैक्स के तौर पे, राजा को दिया जाता था टैक्स के तौर पे, और इसीलिए राजा को षडभागी कहते थे। इसीलिए राजा को क्या कहते थे? षडभागी कहते थे। ठीक है, तो answer to this question is option number C. अगला देखो, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित है? Which of the following statement is correctly match. Vajji की कैपिटल थी वैशाली, मगध की कैपिटल थी राजगृह। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या नाइदर वन नॉर टू। ठीक है, अच्छी बात है, बताइएगा। What should be the right answer? What should be the right answer? क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर? ऑप्शन नंबर बोलो यार, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल ठीक है। वज्जी की कैपिटल थी वैशाली, वज्जी क्या था? गणतंत्र था। और मगध की कैपिटल थी राजगृह, ये क्या था? राजतंत्र था, ये मोनार्की था। ये क्या था? ये मोनार्की। और ये क्या था? रिपब्लिक। एक चीज याद रखना, राजगृह बाद में इसकी कैपिटल कहां पहुंच गई थी? पाटलिपुत्र। शुरू में कहां होगी? राजगृह या राजगीर, बाद में कहां हो जाएगी कैपिटल? पाटलिपुत्र। अगला देखो, निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है? बुद्ध ने ज्ञान की खोज हेतु गृहत्याग किया था। उन्हें एक पीपल के पेड़ के नीचे, उन्हें एक पीपल के पेड़ के नीचे क्या हुआ? ज्ञान की प्राप्ति हुई। बुद्ध ने अपनी शिक्षा प्राकृत भाषा में दी। Buddha had renounced his home in search of the knowledge. He attained enlightenment under a peepal tree. Buddha gave his teachings in Prakrit language. तो पहला सरमन कहां दिया था? प्रथम उपदेश कहां दिया था? प्रथम उपदेश दिया था सारनाथ में।
ठीक, इस घटना को कहते हैं धर्म चक्र प्रवर्तन। क्या कहते हैं? धर्म चक्र प्रवर्तन। ठीक, धर्म चक्र प्रवर्तन कहते हैं। ज्ञान की खोज हेतु गृहत्याग किया, इस घटना को कहते हैं महाभिनिष्क्रमण। महाभिनिष्क्रमण। ठीक, पीपल के पेड़ के नीचे ज्ञान की प्राप्ति हुई, इस घटना को कहते हैं निर्वाण। और कहां ज्ञान की प्राप्ति हुई? बोध गया में। कहां ज्ञान की प्राप्ति हुई? बोध गया में। और बुद्ध ने अपनी शिक्षा प्राकृत भाषा में दी, यानी लोकल लैंग्वेज में दी, इसीलिए बुद्ध की शिक्षा लोगों को आसानी से समझ में आ जाएगी। तो answer to this question is one, two and three. अगला सवाल, आरंभिक विहार का निर्माण लकड़ियों द्वारा किया गया था। बौद्ध भिक्षुओं के लिए नियम और कानून विनय पिटक में दिए गए हैं। बौद्ध भिक्षुओं के लिए नियम और कानून विनय पिटक में दिए हैं। आरंभिक विहार का निर्माण लकड़ियों के द्वारा किया गया था। Early viharas were built by woods. और कह रहा है rules and regulation for Buddhist monks is given in Vinaya Pitaka. क्या हो जाएगा आंसर? कोई कह रहा पीपल का पेड़ नहीं था। अरे पीपल उनकी ज्ञान प्राप्ति का प्रतीक है, क्या कर रहे हो तुम? <clears throat> थर्टी सेवन का आंसर हो जाएगा both statements are true. Early vihara लकड़ी के बने थे, ये क्वेश्चन CTET में पहले पूछा भी गया है। और विनय पिटक नियम और कानून थे, ये भी पूछा गया है। ठीक, त्रिरत्न की अगर बात करोगे तो त्रिरत्न में आते हैं बुद्धम शरणम गच्छामि, धम्मम शरणम गच्छामि और संघ शरणम गच्छामि, संघम शरणम गच्छामि। और जब हम त्रिपिटक की बात करते हैं तो धम्म पिटक जिसमें बुद्ध की शिक्षाएं दी हुई हैं, टीचिंग्स ऑफ बुद्धा दी हुई हैं। फिर उसके बाद अभिधम्म पिटक जिसमें उनका फिलोसॉफिकल मीनिंग दिया हुआ है शिक्षाओं का। और फिर तीसरा आता है विनय पिटक जिसमें रूल्स एंड रेगुलेशन दिए हैं बुद्धिस्ट मॉन्क के लिए। बच्चे अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं त्रिरत्न और त्रिपिटक में, तो याद रखना त्रिरत्न पूछा जाएगा तो बुद्ध, धम्म और संघ, और त्रिपिटक पूछा जाएगा तो बुद्ध की शिक्षाएं और विनय पिटक के अंदर स्पेशली क्या, rules and regulation for Buddhist monks. Sir ये क्वेश्चन क्या बीपीएससी के लिए भी है? अरे इतनी देर से और क्या बता रहा हूं भाई। अगला सवाल, निम्न में से कौन सा बुद्ध की शिक्षाओं में सम्मिलित था? निम्न में से कौन सा बुद्ध की शिक्षाओं में सम्मिलित था? संतुलित जीवन, स्वविवेक का इस्तेमाल। बुद्ध ने जो शिक्षा दी, बुद्ध ने जो शिक्षा दी, भाषा पाली में था ना बेटा, एनसीईआरटी में प्राकृत लिखा हुआ है, एससीईआरटी में भी प्राकृत लिखा हुआ है, वो ठीक है पाली वाली बात, पर एनसीईआरटी में प्राकृत लिखा हुआ है बेटा, ठीक है।
तो बुद्ध की शिक्षाओं में सम्मिलित था संतुलित जीवन और स्वविवेक का इस्तेमाल, balance life and use of self senses. तो बुद्ध कह रहे थे संतुलित जीवन रखना चाहिए, इसी को उन्होंने क्या बोला? मध्यम मार्ग बोला, मध्यम मार्ग बोला। इसी को आप क्या बोलते हो? अष्टांगिक मार्ग, अष्टांगिक मार्ग बोलते हो। बौद्ध भिक्षुओं के लिए इसे क्या बोला जाता है? कल्याण मित्र बोला जाता है। बौद्ध भिक्षुओं के लिए इसे क्या बोला जाता है? कल्याण मित्र बोला जाता है। और स्वविवेक का इस्तेमाल करने की भी बात कही। इसके अलावा उन्होंने सत्य और अहिंसा की बात की, सत्य और अहिंसा की बात की। ठीक, तो ये सब बुद्ध की शिक्षाओं में शामिल है। अगला सवाल देखते हैं। कह रहा निम्नलिखित में कौन सा सही सुमेलित है? Which of the following is correctly match? सांख्य दर्शन कपिल मुनि, न्याय दर्शन गौतम मुनि, योग दर्शन पतंजलि। बताइए कौन सा सही सुमेलित है, बताइए। सर हम कुछ दिन पहले से देख रहे हैं, अब आपकी प्लेलिस्ट के क्वेश्चन देख रहे हैं और क्या बोलें, कुछ नहीं आता मुझे एसएसटी में, अब तो उड़ा रहे हैं sir, thank you so much. हाँ बेटा बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, जो देखेगा बेटा उसको फायदा होगा, बिल्कुल होगा। <clears throat> तो answer to this question is तीनों सही है, योग दर्शन पतंजलि है। पिछली बार से क्वेश्चन चेंज है ए वालों, इसीलिए कहता हूं रटा मत करो। तो योग दर्शन किसने दिया था? पतंजलि ने। महाभाष्य लिखी थी ना पतंजलि ने, क्या लिखी थी? महाभाष्य लिखी थी। ठीक, तो ये देख लो, ये छह दर्शन है। कौन कौन सा? वैशेषिक, न्याय, सांख्य, योग, पूर्व मीमांसा और वेदांत या उत्तर मीमांसा। और इनकी रचना किसने की क्रमशः? तो वैशेषिक की की थी ऋषि कणद ने, न्याय दर्शन दिया था गौतम ने, सांख्य दर्शन दिया था कपिल मुनि ने, योग दर्शन दिया पतंजलि ने, पूर्व मीमांसा दिया जैमिनी ने और वेदांत या उत्तर मीमांसा दिया व्यास ने। मैक्स मूलर ने इनकी बहुत ज्यादा प्रशंसा की और बोला है कि ये जबरदस्त तरीके से दर्शन शो करते हैं और ये ब्रिटिश, जर्मन मूल के ब्रिटिश भारतविद थे। कौन? मैक्स मूलर। ठीक है, तो सिक्स स्कूल ऑफ फिलोसफी बोलते हैं, षड दर्शन बोलते हैं। ठीक, ये पॉइंट आपको याद रखना है। German born British Indologist Friedrich Max Muller has observed that six system of philosophy were developed over many generation with continuous contributions made by the individual thinkers. ठीक, अगला सवाल <clears throat> निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है? उपनिषद के विचार सामान्य वार्तालाप में प्रस्तुत किए गए हैं। दूसरा कह रहा है उपनिषदों में आत्मा और ब्रह्म की सत्ता एक बताई गई है। The Upanishad the existence of soul and Brahman has been described as one, कि आत्मा और ब्रह्म क्या होते हैं, एक होते हैं, ये आ, बताया गया है। बताइए क्या हो जाएगा? What should be the right answer? बिल्कुल ठीक है, option number C, both statements are true. Upanishad के विचार सामान्य वार्तालाप में दिए गए हैं, जनरल कॉन्वर्सेशन है, और उपनिषदों में कहा गया कि आत्मा और ब्रह्म क्या है, एक है, यानी इसके अंदर क्या बोला गया है, थ्योरी ऑफ वननेस बोला गया, जिसको आगे शंकराचार्य ने फॉलो किया था। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? Which of the following statement is true? Panini ने संस्कृत भाषा के व्याकरण की रचना की। पाणिनि ने संस्कृत भाषा के प्रयोगों के नियम लघु सूत्रों के रूप में लिखे। Panini compose the grammar of Sanskrit language. Panini wrote the rules for the use of Sanskrit language in the short formulas. ये क्या है? बीज गणित के नियमों से, बीज गणित के नियमों से मिलते जुलते हैं, बीज गणित के नियम जैसे हैं, नियम जैसे हैं। ये संस्कृत में लघु सूत्रों में इनका प्रयोग किया गया तीन हजार से अधिक, तीन हजार से अधिक लघु सूत्रों में। ठीक, तो याद रखना दोनों स्टेटमेंट सही है। पाणिनि ने संस्कृत भाषा के व्याकरण की रचना की थी, अष्टाध्यायी नाम की क्या की थी, बुक लिखी थी। अष्टाध्यायी नाम की क्या लिखी थी, बुक लिखी थी। अगला सवाल देखो, निम्नलिखित में से किस स्थान पर जैन धर्म की शिक्षाओं का संकलन किया गया? निम्नलिखित में से किस स्थान पर जैन धर्म की शिक्षाओं का संकलन किया गया, बताइए। निम्नलिखित में से किस स्थान पर जैन धर्म की शिक्षाओं का संकलन किया गया? Which one of the following places the teachings of Jainism were compiled? Mathura, Vallabhi, Takshashila, Pataliputra. क्या हो जाएगा answer? What should be the right answer? तो 512 एडी में, आपकी किताब में कहीं कहीं इसका डेट 561 भी दिया हुआ है, पर यह वाला सही डेट है 512 एडी में। ये कहां पर? गुजरात के वल्लभी नाम के जगह पे जैन धर्म की शिक्षाओं का संकलन हुआ था। तो answer to this question is option number B. अगला सवाल, निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। ठीक, consider the following statement. Chandragupta Maurya ने चाणक्य वंश, सॉरी, चंद्रगुप्त मौर्य ने चाणक्य की सहायता से लगभग 2300 वर्ष पूर्व मौर्य वंश की स्थापना की। और फिर कह रहा चाणक्य के विचार हमें अर्थशास्त्र नामक किताब में मिलते हैं। अब ये सब तो बहुत आसान सवाल है।
अर्थशास्त्र में बताया गया कि जो उत्तर पश्चिम का हिस्सा है वो कंबल के लिए प्रसिद्ध है, कंबल के लिए प्रसिद्ध है। उत्तर पश्चिम का हिस्सा कंबल के लिए प्रसिद्ध है, ठीक, कंबल के लिए प्रसिद्ध है। और साथ ही साथ दक्षिण भारत किसके लिए प्रसिद्ध है? दक्षिण भारत अर्थशास्त्र के अकॉर्डिंग बताया गया कि ये गोल्ड के लिए प्रसिद्ध है और कीमती पत्थर के लिए, कीमती पत्थरों के लिए प्रसिद्ध है अर्थशास्त्र के अकॉर्डिंग, ठीक। तो answer to this question is option number C. Chandragupta Maurya ने चाणक्य की सहायता से धनानंद को हराया था और धनानंद को हराकर इसने लगभग 2300 वर्ष पूर्व यानी 300 बीसी के आसपास इसने मौर्य वंश की स्थापना की थी। चाणक्य की चालों का वर्णन हमें मुद्रा राक्षस में मिलता है, जो कि विशाख दत्त की किताब है, जो कि किसकी किताब है? विशाख दत्त की बुक है। अगला सवाल देखो क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन से शहर मौर्य साम्राज्य का महत्वपूर्ण हिस्सा है? तक्षशिला, उज्जैन, पाटलिपुत्र। बताइए, तक्षशिला, उज्जैन, पाटलिपुत्र, बताइए, ध्यान से पढ़िएगा सवाल को। Takshashila, Ujjain, Pataliputra, which of the following cities was were an important part of Mauryan empire? Takshashila, Ujjain, Pataliputra, केवल तीन, दो और तीन, एक तीन, एक दो और तीन। क्या हो जाएगा answer? Answer to this question is one, two and three. Takshashila क्या था? ये पॉइंट याद रखना जो लिख रहा हूं, gateway of north west, gateway of north west. Takshashila को क्या कहते थे? उत्तर पश्चिम का। तक्षशिला को क्या कहते थे? उत्तर पश्चिम का प्रवेश द्वार भी कहा जाता था, उत्तर पश्चिम का प्रवेश द्वार भी कहा जाता था। उज्जैन क्या था आपका? प्रांतीय राजधानी, प्रांतीय राजधानी, ठीक। तक्षशिला क्या था? प्रांतीय राजधानी। जबकि साम्राज्य की राजधानी कौन था? साम्राज्य की राजधानी कौन था? पाटलिपुत्र, ठीक है। मैप दिखता है आपको, जहां जहां रेड डॉट है ये सब आपके अशोक के अभिलेख हैं, और जहां ब्लैक डॉट है उज्जैन, तक्षशिला और पाटलिपुत्र, ये मौर्य साम्राज्य के महत्वपूर्ण नगर हैं। अगर आप रेड डॉट को देखेंगे तो ये अशोक के अभिलेखों के प्राप्ति स्थल है, यानी अशोक के जो अभिलेख हैं वो आपको कहां कहां देखने को मिल रहे हैं? कांधार यानी अफगानिस्तान वाले इलाके में देखने को मिल रहा है, और कहां देखने को मिल रहा है आपको? ये जो शाहबाजगढ़ी, मानसेरा, लंपक ये सब देख रहे हैं, ये पाकिस्तान वाला हिस्सा है। ये किसका हिस्सा है? पाकिस्तान वाला हिस्सा है। और आपको भारत में देखने को मिल रहा है, यानी तीन देशों से अशोक के अभिलेख मिलते हैं, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और भारत। अगला सवाल, निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है? Which of the following statement is true? अर्थशास्त्र के अनुसार उत्तर पश्चिम का क्षेत्र कंबल के लिए प्रसिद्ध था। मौर्य साम्राज्य में महत्वपूर्ण केंद्रों का प्रशासन राजकुमारों को दिया जाता था। बताइए, क्या हो जाएगा answer? What should be the right answer? PGT भर सकते हैं विदाउट CTET ईएमआरएस में, बिल्कुल भर सकते हो बेटा, बिल्कुल भर सकते हो बच्चा। बताओ। तो उत्तर पश्चिम का क्षेत्र कंबल के लिए प्रसिद्ध था, अभी बताया। मौर्य साम्राज्य में महत्वपूर्ण केंद्रों का प्रशासन राजकुमारों को दिया जाता था, राजकुमारों को गवर्नर बनाकर भेजा जाता था। आपने पढ़ा होगा कि अशोक, या सुना होगा या नहीं सुना है तो सुन लीजिए, अशोक राजा बनने से पहले उज्जैन का गवर्नर था, उज्जैन का गवर्नर था। तो राजकुमारों को महत्वपूर्ण केंद्रों में भेजा जाता था गवर्नर बना के। क्या बना के? गवर्नर बना के भेजा जाता था। तो answer to this question is option number C, one and two. अगला, कलिंग की वर्तमान स्थिति क्या है? करंट स्टेटस ऑफ कलिंग। तटवर्ती आंध्र, तटवर्ती उड़ीसा, तटवर्ती केरल, तटवर्ती तमिलनाडु। बताओ वर्तमान स्थिति क्या है कलिंग की? वर्तमान स्थिति कलिंग की क्या है बताइए। वर्तमान स्थिति कलिंग की क्या है? ऑप्शन नंबर बी, तटवर्ती उड़ीसा, कोस्टल उड़ीसा में कलिंग पर अटैक जो हुआ था, कलिंग पर अशोक का आक्रमण, कलिंग पर अशोक का आक्रमण शासन के शासन के आठवें वर्ष में हुआ था। और इस बात की जो जानकारी मिलती है वो जानकारी मिलती है अशोक के तेरहवें शिलालेख से, थर्टींथ रॉक एडिट से, जब वो कहता है कि मैंने अपने शासन के आठवें वर्ष में कलिंग पर आक्रमण किया। अशोक ने धम्म के प्रचार के लिए किन देशों में अपने दूत भेजे थे? In which countries Ashoka send his emissaries? Sri Lanka, Syria, Greece या फिर मिस्र। तो कह रहा है केवल एक, एक और तीन, एक तीन चार, एक दो तीन चार। बताओ क्या होगा आंसर? क्या होगा answer? What should be the right answer? TGT में CTET जरूरी है बेटा। कहीं का भी आप टीजीटी देते हो, यूपी टीजीटी छोड़ के, तो उसके लिए आपको CTET चाहिए होता है, वो भी पेपर टू आपका क्लियर होना चाहिए अपने सब्जेक्ट वाला। और अगर आप पीजीटी देते हैं तो पीजीटी में CTET की आवश्यकता नहीं होती है। ठीक, तो श्रीलंका में भेजा था। श्रीलंका में तो आपको पता ही है किसको किसको भेजा था, महेंद्र को और अपनी बेटी संगमित्रा, अपने बेटे महेंद्र और अपनी बेटी संगमित्रा को भेजा था। इसी तरह सीरिया में भी उसने भेजा था, यूनान में, इजिप्ट में, चारों में उसने भेजा था अपने धर्म प्रचारकों को। और धम्म का प्रचार करने वालों को कहते थे धम्म महामात्र। ये वो अधिकारी होते थे जो क्या करते थे, धम्म का प्रचार करते थे। अशोक का जो धम्म था वो सोशल और मोरल कोड ऑफ कंडक्ट था, कोड ऑफ बिहेवियर था, सामाजिक और नैतिक संहिता थी। तो यह भी सवाल आ सकता है कि धम्म का नेचर क्या था, प्रकृति क्या थी। तो अगर नेचर पूछा जाए तो याद रखिएगा सामाजिक और नैतिक संहिता, सामाजिक और नैतिक संहिता थी। ठीक है, अगला सवाल देखिए, तमिल क्षेत्र में साधारण हलवाहे को क्या कहा जाता था? बताइए, तमिल क्षेत्र में साधारण हलवाहे को क्या कहा जाता था? बताइए। सिक्स्थ की हम लोग एंडिंग की तरफ बढ़ रहे हैं, सिक्स्थ क्लास की एनसीईआरटी की एंडिंग की तरफ बढ़ रहे हैं। ठीक है, बताइए, <clears throat> तमिल क्षेत्र में जो साधारण हलवाहे पाए जाते थे, जो सिंपल प्लाउमैन होते थे, उन्हें क्या कहते थे? उड़वार, वेल्लाल, मुवेंद वेलन या कडेसियर। क्या बोला जाता था बताओ? तो साधारण हलवाहों को बोला जाता था उड़वार। वेल्लाल बोला जाता था धनी किसानों को। वेल्लाल किसे बोला जाता था? धनी किसानों को बोला जाता था। मुवेंद वेलन ऐसे किसान थे, ऐसे किसान, मैंने आपको बताया था वेलन का मतलब ही होता है किसान, जो तीनों राजाओं को कर देते थे या तीन शासकों को कर देने वाले, तीन मुखियाओं को, तीन मुखियाओं को कर देने वाले को टैक्स देने वाले किसान थे। तीन मुखिया का मतलब क्या हो गया? तीन मुखिया या थ्री हेड्स का मतलब क्या हो गया? थ्री हेड्स का मतलब हो गया कि इन्हें तमिल में कहते थे मुवेंदार। इन्हें तमिल में क्या कहते थे? मुवेंदार। और मुवेंदार में कौन कौन लोग आ जाते थे? तो चेर, चोल और पांड्य, जो कि किससे रिलेटेड थे? संगम राज्य से रिलेटेड थे। किससे रिलेटेड थे? संगम राज्य से रिलेटेड थे। ठीक, कडेसियर जो होते थे वो खेत मजदूर होते थे, ठीक है, लैंडलेस लेबर होते थे। तो answer to this question is option number A. अगला देखिएगा, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य नहीं है? देश के उत्तरी भागों में गांव का प्रधान ग्राम भोजक कहलाता था।
ग्राम भोजक का पद आनुवंशिक था, राजा इन्हें राजस्व और न्यायिक कार्य सौंपता था, स्वतंत्र किसानों को कम्मकार कहा जाता था। Which of the following statement is true? In the northern parts of country the head of the village was called Gram Bhojak. Post of village sorry post of Gram Bhojak, post of Gram Bhojak was hereditary. The king used to assign revenue and judicial work to them. The independent farmers are called kammkars. क्या हो जाएगा आंसर? बिल्कुल ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। स्वतंत्र किसानों को कहते थे गृहपति। स्वतंत्र किसानों को क्या कहा जाता था? गृहपति। कम्मकार होते थे कौन? खेत मजदूर। जैसे साउथ में आपने कडेसियर देखे तो जो स्थिति साउथ में कडेसियर की थी वही स्थिति नॉर्थ में किसकी थी? कम्मकारों की थी। मैंने आपको इस पे सवाल भी करा रखा है, तो option number D is the right answer. अगला, निम्नलिखित कथनों में कौन सा सत्य है? Which of the following statement is true? आहत सिक्कों को धातु की चादर काटकर अथवा धातु के चपटे गोलिकाओं से निर्मित किया जाता था। Punch marked coins, punch marked coins were made of, punch marked coins were made of by cutting metal sheets और फ्लैटिंग मेटल बॉल्स। बिल्कुल ठीक है। दूसरा कह रहा है the circulation of these coins continue till early century of Christ. ठीक, इस सिक्कों का प्रचलन ईसा की आरंभिक सदियों तक चलता रहा था। क्या है आंसर? आंसर नंबर सी है, दोनों सही है। धातु की चादर को काटे, भाई चांदी और तांबे के अगर बनेंगे तो आपको नेचुरल है कि क्या करना पड़ेगा भाई? गोल्डन कॉइन कौन लेकर आया इंडिया में? गोल्डन कॉइन्स इंडिया में कौन लेकर आया? तो गोल्डन कॉइन्स इंडिया में लेकर आए कुषाण, उसमें भी विम कडफिसस था राजा जो लेकर आएगा यहाँ पे। इससे पहले चांदी और तांबे के बनते थे, तो वो क, उनको काट कर ही तो बनाया जाएगा या गला कर बनाया जाएगा, उन पर पंच किया जाएगा, है ना। फिर कह रहा इन सिक्कों का प्रचलन आरंभिक सदियों में चलता रहा। अगला देखो, कह रहा कौन सा सत्य नहीं है बताना है, कौन सा सत्य नहीं है, ध्यान से पढ़ना, नॉट ट्रू बताना है। संगम कविताओं में मोवेंदार शब्द का उल्लेख मिलता है जिसका तात्पर्य है तीन मुखिया। और कह रहा इन मुखिया के सत्ता के दो केंद्र थे जिनमें से एक तटीय और एक अंदरूनी क्षेत्र में स्थित था। These chieftains had two centers of power, one on the coast and one in the interior. ठीक, देखिए भैया रिवीजन पर्पस से पढ़ा रहा हूं तो सुनना पड़ेगा ध्यान से, ठीक है। तो अगर आप आप ढीले पड़ेंगे तो मैं भी फिर बंद कर दूंगा, क्या दिक्कत है, फिर कह दूंगा आप सीरीज देखिए। तो बने रहिए पूरे एनर्जी के साथ और ध्यान से पढ़िए।
ध्यान से चीजों को सुनते चलिए, ठीक है। Answer to this question is option number C, both statements are true. अब ध्यान से सुनो, मुवेंदार अभी बता दिया तुमको तीन मुखिया, और मैंने बताया ये संगम वाले हैं, तो संगम वालों को अगर देखोगे तो इधर केरल में चेर थे और इधर आपके पांड्य और कौन थे, चोल थे। तो एक इनका कोस्टल एरिया होगा जैसे कावेरी पट्टनम, कावेरी पट्टनम तो ये चोलों की राजधानी था। अब कावेरी पट्टनम, पट्टन का मतलब क्या हो गया, पत्तन, पट्टन मतलब पत्तन यानी पोर्ट। तो ये बाहर की तरफ समुद्री इलाके में होगा। और अगर मदुरै की बात की जाए जहां संगम लगता था, मदुरै जहां संगम का आयोजन होता था हर साल, जहां तीनों राज्यों के कवि लेखक आकर इकट्ठा होते थे, तमिल भाषा थी संगम साहित्य की, मदुरै अंदर के भाग में था। तो इनके दो केंद्र थे, एक बाहर की तरफ था और एक तटीय था और एक क्या था, अंदरूनी। तो पहला भी सही है, दूसरा भी सही है। मदुरै याद रखना पांड्यों की राजधानी था और कावेरी पट्टनम याद रखना चोलों की राजधानी था, ठीक है। अगला सवाल देखो, कह रहा पेशावर, तक्षशिला, मथुरा और कन्नौज। पेशावर, तक्षशिला, मथुरा और कन्नौज, उपरोक्त में से कौन भारत में कुषाणों की राजधानियां था? उपरोक्त में से कौन कुषाणों की राजधानियां था? सॉरी यहां पे नॉट पूछा है ना, तो डी हो जाएगा, बोथ फॉल्स है, बोथ फॉल्स नहीं, यहां पे ये गलत हो गया, यहां होना चाहिए था नन, यहां होना चाहिए था नन, उपरोक्त में से कोई नहीं, ठीक। तो ये दोनों ही सही है। अगला देखो, बताओ क्या हो जाएगा, What should be the right answer? Option number, तो कौन कौन सी कुषाणों की राजधानी कौन कौन सी थी? तो एक पेशावर और दूसरी मथुरा। पहली राजधानी पेशावर होगी, बाद में मथुरा बन जाएगी, है ना। तो answer to this question is एक और तीन। कहां है भाई? ऑप्शन नंबर डी, एक और तीन। अगला देखिएगा, निम्नलिखित कथनों में कौन सा सत्य है? प्रयाग प्रशस्ति में हरिषेण ने समुद्रगुप्त को ईश्वर के समकक्ष बताया है। प्रयाग प्रशस्ति जिसका राइटर था हरिषेण, उसने प्रयाग प्रशस्ति में समुद्रगुप्त को क्या बताया है? ईश्वर का समकक्ष बताया है। आपको पता है इसी प्रशस्ति में वो समुद्रगुप्त के विजय अभियान की जानकारी बताता है। और फिर कह रहा समुद्रगुप्त ने स्वयं को अपने सिक्कों पर वीणा बजाते हुए दिखाया है। क्या हो जाएगा आंसर? क्या हो जाएगा आंसर? बिल्कुल ठीक है, ऑप्शन नंबर सी पहला भी सही है और दूसरा भी सही है। अपने सिक्कों पर उसने वीणा बजाते हुए दिखाया है ना, वीणा वादक सिक्के हैं उसके, ठीक है, शेर का शिकार करते हुए सिक्के, मैंने सारे कॉइन्स आपको दिखाए भी थे समुद्रगुप्त के जब कराया था, ठीक। प्रयाग प्रशस्ति का राइटर कौन है? हरिषेण। उसका राइटर कौन है? हरिषेण, जो कि समुद्रगुप्त का दरबारी कवि है। उसने ईश्वर के समकक्ष बताया है। वो कहता है कि मेरे राजा के शरीर पर जितने घाव हैं, जब उस पर सूर्य की किरणें चमकती हैं, गिरती हैं, तो वो और अच्छे लगते हैं और सुंदर लगते हैं उसमें। समुद्रगुप्त की दक्षिण के राजाओं के प्रति क्या नीति थी? अब इसको गलत मत करना यार, ये मैं कम से कम आपको समुद्रगुप्त के विजय अभियान के बारे में मुझे लगता है मॉक टेस्ट दिया था तब भी पढ़ाया था, ठीक है, सीरीज में तो पढ़ाया भी है, प्रीवियस ईयर सॉल्व करवा रहा था तब भी पढ़ाया था, तो उम्मीद कर रहा हूं कि आप गलत नहीं करेंगे। बताइए एक बार सेशन को फटाफट शेयर कर दीजिए तो। चलिए बताइए क्या हो जाएगा, 54 नंबर क्या हो जाएगा? समुद्रगुप्त की दक्षिण के राजाओं के प्रति क्या नीति थी? ठीक है, पहला कह रहा है अपने राज्य में उसे मिला लिया, कर के बदले शासन की अनुमति प्रदान किया, वैवाहिक संबंध स्थापित कर उन्हें अपना सहयोगी बनाया और अपने दरबार में उपस्थित होने के लिए कहा। तो answer to this question is option number B. बहुत बढ़िया, शाबाश। Option number B, allowing them to rule if they agreed to pay taxes. अपने राज्य में मिला लेना वाली जो नीति थी वो आर्यावर्त यानी उत्तर भारत के राजाओं के प्रति उसकी नीति थी, जब वो आर्यावर्त के नौ राजाओं को हरा के मिला लेगा। दक्षिणापथ के राजाओं के प्रति जो नीति थी वो ग्रहण मोक्षानुग्रह की नीति थी, जिन्हें बोला कि आप अपने यहां शासन करते रहिए। वैवाहिक संबंध स्थापित कर सहयोगी बनाना, ये क्या था? विदेशी राजाओं के प्रति, विदेशी राजाओं के प्रति नीति थी, विदेशी राजाओं के प्रति नीति थी, ठीक, के प्रति नीति। और उसके दरबार में उपस्थित हुए जो तटीय क्षेत्र के राजा थे वो उसके दरबार में जाएंगे गिफ्ट लेके, जैसे गुजरात, कामरूप, ये सब, ठीक। ये मैप जो है उसमें ये जो ग्रीन वाला पोर्शन है ये आर्यावर्त वाले हैं, ये जो आप देख रहे हो ये दक्षिणापथ वाले हैं, फिर ये जो वायलेट कलर से देख रहे हो ये आस पड़ोस के राजा हैं, गुजरात के, इधर असम के, ये वाले। और ये जो बाहर आप देख रहे हो श्रीलंका, और ये इसी में याद रखना श्रीलंका का राजा था मेघवर्मन, श्रीलंका का राजा था मेघवर्मन। इसे ना गया में क्या करना था, इसे गया में क्या करना था, विहार बनवाना था। तो ये उससे अनुमति मांगेगा, किससे? समुद्रगुप्त से कहेगा कि मुझे गया में मोनेस्ट्री बनवानी है, बोध गया में, तो आप मेरे को अनुमति दे दीजिए। कहां का राजा था ये? श्रीलंका का। तो श्रीलंका के राजा मेघवर्मन की समुद्रगुप्त से क्या थी? मित्रता। अगला सवाल, निम्न कथनों में से कौन सा सत्य है? Which of the following statement is true?
हर्ष के दरबारी कवि बाणभट्ट ने संस्कृत भाषा में हर्ष की जीवनी हर्षचरित की रचना की। संस्कृत भाषा में हर्ष की जीवनी लिखी हर्षचरित। हर्ष ने अपनी राजधानी थानेसर से कन्नौज स्थानांतरित कर दी थी। Harsha shifted his capital from Thanesar to Kannauj. क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा जवाब बताइए? What should be the right answer? बिल्कुल ठीक, ऑप्शन नंबर सी, एक और दो। हर्ष का दरबारी कवि था बाणभट्ट, संस्कृत भाषा में हर्ष की जीवनी लिखी। चरित मैंने आपको बताया था, चरित जहां भी लग जाएगा वो क्या होगी? बायोग्राफी। जहां भी चरित लिखा हो वो बायोग्राफी होगी। और हर्ष अपनी राजधानी थानेसर से कन्नौज शिफ्ट करेगा, क्यों? अपनी बहन को बचाने के लिए। हर्ष की सिस्टर का नाम था राज्यश्री, इसकी शादी हुई थी ग्रह वर्मा से, जो कि कन्नौज का राजा था। पर ग्रह वर्मा को बंगाल का राजा शशांक जो है वो क्या करेगा, मार देगा। गौड़ वंश का राजा था ये बंगाल का, वो उसे धोखे से मारकर उसकी हत्या कर देता है। तो अपनी सिस्टर को प्रोटेक्ट करने के लिए वो कैपिटल शिफ्ट करके वहां लाता है। ठीक, अगला, निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। मेहरौली के लौ स्तंभ पर चंद्र नामक शासक का उल्लेख है और इस शासक की पहचान गुप्त वंश के शासक चंद्रगुप्त से की गई है। बताइए, मेहरौली का जो लौ स्तंभ है, <clears throat> अरे छोड़ो ना यार तुम पोल को, तुम लोग जवाब दो ना, क्यों परेशान हो। मेहरौली का लौ स्तंभ बताओ। हमारे मेहरारू चाय बना के भेजी थी, तुम्हारे चक्कर में चाय ठंडी हो गई। बताओ क्या हो जाएगा जवाब? दोनों सही है, ठीक है। मेहरौली में जो लौ स्तंभ मिलता है, आयरन पिलर मिलता है, उस पर चंद्र नाम के राजा का नाम लिखा है। उसको आइडेंटिफाई किया गया गुप्त वंश के शासक चंद्रगुप्त से। अगर आप मेहरौली का लौ स्तंभ देखेंगे तो इसकी लंबाई 7.2 मीटर है और इसका वजन 3 टन से भी अधिक है। इसका इस्तेमाल लगभग आज से 1500 साल पहले किया गया। यहां पर एक अभिलेख मिलता है जिसपे चंद्र नाम के राजा का उल्लेख है, जिसकी पहचान किससे की गई? चंद्रगुप्त से की गई है। ठीक है, अगला सवाल, गर्भगृह को पवित्र स्थान के रूप में दर्शाने के लिए उसके ऊपर जिस ऊंची संरचना का निर्माण किया जाता था उसे क्या कहा जाता था? यहां से एक क्वेश्चन आना ही आना है, ये जो एक्सप्लेनेशन है इसका, इससे एक सवाल पूछा ही पूछा जाएगा। बताओ क्या हो जाएगा?
What should be the right answer? Option number B, उसे क्या कहते थे? शिखर ना, उसे क्या कहते थे? शिखर। गोपुरम जो थे ये दक्षिण भारत के मंदिरों के, दक्षिण भारत के मंदिरों के प्रवेश द्वार, दक्षिण भारत के मंदिरों के प्रवेश द्वार थे, इन्हें गोपुरम कहते थे। ठीक, शिखर को विमान भी कहा जाता था, दक्षिण में शिखर को हम विमान भी कहते थे। मंडप सभागार था जहां पर मीटिंग होती थी, असेंबली लगती थी, और गर्भगृह वो स्थान था जहां मुख्य देवता की मूर्ति रखी जाती थी। मैंने आपको एक फिगर दिखाया था, आपको दिखा दे रहा हूं। एंट्री गेट में ये जो हिस्सा आप देख रहे हैं ये हिस्सा मंडप का था। यहां पर लोग आकर मीटिंग करते थे, यहां पर पूजा पाठ होता था, कीर्तन भजन होता था। सबसे पीछे जो आप ये कमरा देख रहे हो, ये कमरा क्या था? इस कमरे को हम बोलते थे गर्भगृह। इस कमरे को क्या बोला जाता था? गर्भगृह, जिसमें मुख्य देवता की मूर्ति रखी जाती थी। इसी के ऊपर ये जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं, इस स्ट्रक्चर को हम शिखर बोलते थे। साउथ में इस स्ट्रक्चर को क्या बोला गया? विमान बोला गया। साउथ में बहुत सारे मंदिर जो है वो बनाए गए, तो कौन सा एकाश्म मंदिर का उदाहरण नहीं है? मोनोलिथिक टेम्पल का एग्जाम्पल नहीं है। मोनोलिथिक टेम्पल का मतलब क्या होता है? मोनोलिथिक टेम्पल का मतलब होता है, मोनो मतलब हो गया एक, और लिथिक का मतलब क्या हो गया? मोनोलिथिक का मतलब क्या हो गया? एक पत्थर से बना हुआ, एक प्लस अश्म, यानी एक ही पत्थर या एक ही पहाड़ी को काटकर बनाया गया। कौन सा उसका एग्जाम्पल नहीं है यह बताना है आपको। महाबलीपुरम के मंदिर, आंसर क्या हो जाएगा? भीतरगांव का मंदिर, बिल्कुल ठीक। जितने लोगों ने बी बताया है बिल्कुल सही बताया। भीतरगांव का मंदिर कानपुर में है। भीतरगांव का मंदिर कहां है? कानपुर में है। और यह भीतरगांव का मंदिर ईंटों से बना हुआ है, ईंटों से बना है ये। बाकी उड़ीसा की जैन गुफाएं, एहोल के दुर्गा मंदिर, ये सब एक पहाड़ को काटकर बनाए गए मंदिर हैं, तो ये क्या कहलाएंगे आपके? एकाश्म मंदिर कहलाएंगे। लेकिन अगर यही मान लीजिए यहां पर भीतर गांव के जगह पर हम आपको ऑप्शन दे देते बृहदेश्वर टेम्पल, तब क्या होता आंसर? बृहदेश्वर टेम्पल दे देते हम आपको, तब क्या होता? तब आंसर हो जाता बृहदेश्वर टेम्पल। क्यों? बृहदेश्वर टेम्पल साउथ में है, लेकिन ये एक चट्टान को काटकर नहीं बनाया गया, इसे दूर दूर से प-, पत्थरों को लाया गया, चट्टानों को लाया गया और काट के सेंटर में पहुंचाया गया शहर के, और वहां पर मंदिर बना, जिसके लिए एक प्रॉपर गांव जैसी स्ट्रक्चर बनाई गई, जिसे क्या बोलते हैं? चारू पल्लम बोला जाता है। यह सवाल आ सकता है, याद रखिएगा। चारू पल्लम का मतलब होता है चढ़ाईदार रास्ते का गांव। चारू पल्लम का मतलब क्या होता है? चढ़ाईदार रास्ते का गांव। ठीक, अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। Consider the following statement. Ajanta गुफाओं में ज्यादातर बौद्ध भिक्षुओं के लिए बनाए गए विहार थे। कानपुर में कहां है अब यार, एग्जैक्ट तो मेरे को नहीं मालूम है। अजंता की गुफाओं में ज्यादातर बौद्ध भिक्षुओं के बनाए गए विहार थे। इन गुफाओं में बनाए गए चित्रों के कलाकारों के विषय में कोई जानकारी नहीं मिलती है। यानी ये क्या थे? अज्ञात। ये क्या थे? अज्ञात चित्रकार थे। बिल्कुल ठीक है, दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, बोथ स्टेटमेंट्स are true. Ajanta में आपको जो इस तरह की पेंटिंग मिलती है, इन्हें पौधे और खनिज से, पौधे प्लस खनिज से बनाया गया था, मिलाकर रंग का इस्तेमाल किया गया था, पौधे और खनिज से बने रंगों का इस्तेमाल किया गया था, इसीलिए यहां पर ये आज तक क्या है, इस तरह से बने हुए हैं, मौजूद हैं। लेकिन ये अज्ञात चित्रकार हैं, इनके बारे में हमें जानकारी नहीं मिलती है। अज्ञात कलाकार हैं, अज्ञात चित्रकार हैं। निम्न में से कौन सा ग्रंथ कोवलन कन्नगी और माधवी पर आधारित है? कोवलन कन्नगी और माधवी पर आधारित है। कौन सा ग्रंथ कोवलन कन्नगी और माधवी पर आधारित है? ठीक, शिल्पादिगारम मणि मेखलई, बताओ क्या होगा जवाब? शिल्पादिगारम मणि मेखलई, बताओ। Which of the following text is based on Kovalan Kannagi and Madhavi? तो answer to this question is option number C. Shilpadigaram का लेखक कौन था? शिल्पादिगारम का लेखक था इलांगो अदिगल, इलांगो अदिगल, है ना। और मणि मेखलई का लेखक था शीतल सत्तनार, शीतल सत्तनार। शिल्पादिगार, शिल्पादिगारम में कोवलन और कन्नगी की स्टोरी है, जो आपके जो है वो कावेरीपट्टनम में जब आते हैं तो कोवलन को माधवी नाम की एक नर्तकी से प्यार हो जाता है। शिल्पादिगारम की ये कहानी मणि मेखलई में कंटिन्यू होती है, जिसमें कोवलन और माधवी की बेटी के ऊपर कहानी कही गई है। किसके अंदर? मणि मेखलई में। ठीक, किसके अंदर? मणि मेखलई में। ठीक है, अगला सवाल, हनफाई और शफाई क्या है? हनफी और शफी क्या है? इस्लाम के खलीफा, मध्यकाल के सिक्के, मस्जिद या इस्लामी न्याय सिद्धांत? बताइए जल्दी।
हनफी और शफई क्या है भैया? इस्लामी न्याय सिद्धांत है, लिबरल स्कूल ऑफ लॉ है, जो मध्य एशिया से होते हुए इस्लाम जब भारत में आएगा, जब पैगंबर मोहम्मद ने इस्लाम की स्थापना की थी, इस्लाम की स्थापना की थी सेवेंथ सेंचुरी में, सातवीं सदी में, तो धीरे धीरे जब ये भारत आएगा तो हनफी और शफी जैसे इस्लामिक स्कूल्स ऑफ लॉ भी इंडिया आएंगे। अगला, निम्नलिखित में कौन सा सत्य नहीं है बताना है, नॉट ट्रू बताना है। सातवीं सदी तक बड़े भूस्वामी तथा योद्धा सरदारों को राजा प्रायः सामंत के रूप में मान्यता प्रदान करने लगे। फिर कह रहा है सामंत राजा के अधीनस्थ अधिकारी होते थे, सामंत का पद आनुवांशिक नहीं होता था। और फिर कह रहा है सामंत राजा को सैन्य सहायता प्रदान करते थे। बताइए क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा आंसर? <clears throat> तो सामंत क्या थे? राजा के अधीनस्थ अधिकारी थे, राजा को सैन्य सहायता प्रदान करते थे। लेकिन सामंतों का जो पद था वो कई बार क्या हो जाता था, आनुवांशिक था। ठीक, तो यहां कह रहा उनका पद आनुवांशिक नहीं था, जो कि गलत है, आनुवांशिक होता था। सातवीं सदी तक जो बड़े लैंडलॉर्ड्स थे या जो वॉर चीफ्टेंस थे उनको सामंत के तौर पे क्या किया जाने लगा, उसे सामंत के रूप पे क्या किया जाने लगा, स्थापित किया जाने लगा था। त्रिपक्षीय संघर्ष का क्या कारण था? What was the reason for tripartite conflict? त्रिपक्षीय संघर्ष किसके किसके बीच हुआ था? प्रतिहार, पाल मतलब गुर्जर प्रतिहार, पाल और राष्ट्रकूट के बीच हुआ था, है ना। मैंने आपको मैप में बताया भी था ये। तो इनका क्या कारण था, क्यों ये लड़ रहे थे आपस में? गंगा यमुना दोआब पे नियंत्रण के लिए, प्रतिहारों की महत्वाकांक्षा के कारण, उत्तरापंथ के व्यापारिक मार्ग पर कब्जा या कन्नौज पे प्रभुत्व की स्थापना। तो क्या हो जाएगा आंसर? कन्नौज पे अपने डोमिनेंस को स्टैब्लिश करने के लिए, क्योंकि कन्नौज क्या था? कन्नौज था पॉलिटिकल पावर सेंटर। कन्नौज क्या था? पॉलिटिकल पावर सेंटर था। तो उस पर कंट्रोल करने के लिए वो क्या कर रहे थे, आपस में लड़ रहे थे। अगला, किस चोल शासक ने उत्तर भारत पर आक्रमण किया था? Which Chola ruler invaded north India? किस चोल शासक ने उत्तर भारत पर आक्रमण किया था? राजराज प्रथम, राजेंद्र प्रथम, विजयालय परांतक प्रथम। बताओ क्या हो जाएगा जवाब? What should be the right answer? बताइए।
क्या हो जाएगा जवाब? बिल्कुल ठीक है। तो उत्तर भारत पर आक्रमण करने वाला जो राजा था वो था राजेंद्र प्रथम ना, जिसने उत्तर भारत पर आक्रमण किया और फिर एक टाइटल ली जिसे क्या बोलते हैं, गंगई कोंड चोलपुरम नाम का मंदिर बनवाया था और टाइटल थी गंगई कोंड। मैंने आपको बताया था गंगई का मतलब होता है गंगा, कोंड का मतलब होता है विजेता, तो गंगा के विजेता का मंदिर। ठीक, राजराज प्रथम ने जो टेंपल बनवाया था उसका नाम था बृहदेश्वर मंदिर, बृहदेश्वर मंदिर, या इसे राजराजेश्वर मंदिर भी कहते हैं, राजराजेश्वर मंदिर भी कहा जाता है। और विजयालय जो था ये चोल वंश का संस्थापक था, चोल वंश का संस्थापक था। ये चोल वंश जो है वो बाद वाला हिसाब किताब का है, यानी ये दसवीं सदी का है, ये पुराने वाले चोल नहीं है, ये टेंथ सेंचुरी में है, इनका नाम भी चोल था। विजयालय ने ही तंजौर नाम का शहर बनाया था जो चोलों की राजधानी बना था, और विजयालय ने ही एक मंदिर बनवाया था जिसका नाम था निशुंभ सूदनी देवी मंदिर, जो कि दुर्गा को डेडिकेटेड था। राजेंद्र प्रथम ने उत्तर भारत पर आक्रमण करने के लिए नेवी बिल्ड की थी, नौसेना का निर्माण किया था। नौसेना का क्या किया था? निर्माण किया था। ठीक है, तो answer to this question is Rajendra first. ठीक, चलिए अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए, consider the following statement. Chola राज्य में बनी कांस्य की प्रतिमाएं संसार की सबसे उत्कृष्ट कांस्य प्रतिमाओं में गिनी जाती हैं। दूसरा कह रहा है इन प्रतिमाओं में देवी देवताओं के साथ साथ भक्तों की भी प्रतिमाओं का निर्माण किया गया है। बताइए बेटा, कंप्लीट रिवीजन कराना है, क्लास चलेगी कम से कम साढ़े आठ बजे तक, तो आप मान के चलिए। क्या हो जाएगा आंसर? ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। चोल राज्य की बनी कांस्य प्रतिमाएं संसार की सबसे उत्कृष्ट। चोल डायनेस्टी को दो चीजों के लिए जाना जाता है, एक तो कांस्य प्रतिमाओं के लिए, दूसरा जाना जाता है उसे अपने स्थानीय शासन के लिए। ठीक, स्थानीय शासन के बारे में जिस अभिलेख से पता चलता है उसे हम उत्तर मेरूर अभिलेख कहते हैं। और ये उत्तर मेरूर अभिलेख जो था ये जिस राजा से बिलोंग करता था उसे हम कहते हैं परांतक प्रथम। उसे हम क्या कहते हैं? परांतक प्रथम। इस अभिलेख में आपको पता चलता है कि ऐसे लोग समिति के सदस्य बन सकते थे जिनकी एज 35 से 70 के बीच होनी चाहिए, जिनको वेदों का ज्ञान होना चाहिए, जो लोग क्या करते हो, भू राजस्व देते हो, ऐसा जमीन होना चाहिए जहां से लैंड रेवेन्यू आता हो, तो टैक्स पेयर होने चाहिए, और जो पिछले तीन साल से किसी समिति के सदस्य ना रहे हों, किसी समिति के सदस्य ना हों, और जिन्होंने अपने सगे संबंधियों के खाते बनवा रखे हों, वो लोग समिति के सदस्य बन सकते थे। तो स्थानीय शासन में और ब्रॉन्ज स्कल्पचर में, जो कि लॉस्ट वैक्स टेक्नोलॉजी पे बनाया जाता था, लॉस्ट वैक्स टेक्नोलॉजी यानी लुप्त मोम तकनीक, जिसमें मोम को पिघलाकर और उसे आकार दिया जाता था, फिर उसमें कांसा डालकर मूर्ति तैयार की जाती थी, तो उसमें देवी देवताओं और भक्तों की भी प्रतिमाएं बनाई गई हैं। अगला, निम्नलिखित कथनों पर विचार करो और सत्य कथन की पहचान करो। तवारीख की रचना प्रशासनिक भाषा अरबी में की गई। तवारीख की रचना प्रशासनिक भाषा अरबी में की गई थी। तवारीख के लेखक सुल्तानों के द्वारा नियुक्त होते थे। तवारीख के लेखक इस्लामिक शासन पर बल देते थे। तेरहवीं सदी के इतिहासकार फख्र ए मुदब्बिर ने न्याय चक्र की अवधारणा दी। तो सत्य कथन इसमें से क्या है? ऑप्शन नंबर डी वाला है ना, फख्र मुदब्बिर ने न्याय चक्र की अवधारणा दी। अब ध्यान से सुन लो, तवारीख तारीख का सिंगुलर नहीं होता, वो प्लूरल होता है, बहुवचन होता है। प्रशासनिक भाषा अरबी नहीं थी, फारसी भाषा थी। प्रशासनिक भाषा क्या थी? फारसी। तवारीख के लेखक सुल्तानों के द्वारा नियुक्त नहीं होते थे, सुल्तान चाहते तो इनका इस्तेमाल कर सकते थे, पर ये लोग अपने से लिखते थे। ऐसा नहीं कि सुल्तान अपॉइंट करेगा तभी लिखेंगे, ठीक है। और तवारीख के लेखक इस्लामिक शासन पर बल नहीं देते थे, वो न्याय संगत शासन की बात करते थे, न्याय संगत शासन की बात करते थे। हालांकि इसमें बहुत सारे लेखक जो थे वो जन्म सिद्ध अधिकार की बात करते थे, जन्म सिद्ध अधिकार की बात करते थे और लिंग भेद की बात करते थे। यही वजह है कि रजिया के साथ डिस्क्रिमिनेट करेंगे और कहेंगे कि रजिया को शासन नहीं करना चाहिए ना, हालांकि सारे लोग इनकी बात से सहमत नहीं होते थे, ठीक है। अगला देखिएगा, निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। सुल्तान ने प्रशासन में गुलामों की नियुक्ति की जिन्हें फारसी भाषा में बंदगा कहा गया। ये बंदगा राजाओं के विश्वास पात्र होते थे और राजा उन पर अपने बेटों से भी ज्यादा भरोसा करते थे। These bandagahs were confidants of of the kings and the kings used to trust them more than their own sons. बताइए। गुड इवनिंग बेटा, गुड इवनिंग। क्या हो जाएगा जवाब? <clears throat> What should be the right answer?
Correct answer is option number C, both statements are true. बंदगा का मतलब होता है गुलाम, पर ये बंदगा राजाओं के विश्वास पात्र होते थे, तभी मोहम्मद गोरी कुतुबुद्दीन ऐबक जो कि मोहम्मद गोरी का गुलाम था उसे राजा बना, मतलब उसे प्रशासक बनाकर गया था ना, तो ये लोग बड़े विश्वास पात्र होते थे, जानवान भी देने को तैयार हो जाते थे। कौन सा सही सुमेलित नहीं है बताना है। गुर्जर प्रतिहार गुजरात और राजस्थान की साइड में थे, राष्ट्रकूट पश्चिमी दक्कन में थे यानी महाराष्ट्र वाली साइड में, पाल कर्नाटक में थे और चोल थे तमिलनाडु में। कौन सा सही सुमेलित नहीं है बताइए, कौन सा सही सुमेलित नहीं है? क्या हो जाएगा जवाब? देखो अभी तक तो कोई न्यूज आई नहीं है, मेरे को लग रहा है बढ़ सकता है, अभी तक तो वैसे कोई न्यूज आई नहीं है, <clears throat> कोई सुगबुगाहट भी नहीं है। तो answer to this question is C. Pal कहां थे? कर्नाटक में नहीं, पाल थे बंगाल में। कर्नाटक में जो था वहां पर थे कदम्ब वंश। वहां पर कौन सा वंश था? कदम्ब वंश था, जिसका संस्थापक था मयूर शर्मन, मयूर शर्मन, ठीक। राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक था दंत दुर्ग, ये लोग महाराष्ट्र वाले में थे और दंत दुर्ग ने एक यज्ञ किया था जिस यज्ञ का नाम था हिरण्यगर्भ, जो गैर क्षत्रिय वर्ण के व्यक्ति को किसमें बदल देता था? क्षत्रिय वर्ण में बदल देता था, क्षत्रिय वर्ण में बदल देता था, ठीक। प्रतिहारों में जो फाउंडर था उसका नाम था हरिचंद्र और पाल वंश का फाउंडर था गोपाल नाम का व्यक्ति। आपको एक मैप दिखेगा ऐसे, ये जो इलाका आप देख रहे हो ये प्रतिहारों का है, ये वाला जो इलाका देख रहे हो आप ये राष्ट्रकूट लोगों का है, ये वाला जो इलाका बंगाल की साइड में देख रहे हो ये पाल लोगों का है, और ये जो आप देख रहे हैं ये चोल वंश का इलाका था जिसमें विजयालय नाम का राजा था, ठीक है। चलिए अगला सवाल। प्रतिहार नरेश नागभट्ट ने कन्नौज के राजा चक्रयुद्ध को पराजित किया, इस बात की जानकारी किस स्रोत से मिलती है? कन्नौज पे सब लोग अपना चाहते थे ना कंट्रोल करना, बताइए। What should be the right answer? तो correct answer is option number B, Gwalior प्रशस्ति। ऐहोल प्रशस्ति जो है वो पुलकेशिन द्वितीय की है, पुलकेशिन सेकंड की है। ऐहोल प्रशस्ति का राइटर था रवि कीर्ति, जो कि पुलकेशिन का दरबारी कवि था। प्रशस्ति का मतलब प्रशंसा करना होता है ना, पुलकेशिन द्वितीय चालुक्य वंश का राजा था, उसको उसके चाचा से यह राज्य मिला था और वो हर्षवर्धन को हराएगा। नासिक अभिलेख किससे रिलेटेड था? नासिक अभिलेख रिलेटेड था गौतमी पुत्र शातकर्णी से, और इसको लिखवाने का काम गौतमी पुत्र शातकर्णी की माता किसने? गौतमी ने, गौतमी बलश्री, गौतमी बलश्री ने करवाया था। ठीक, तो answer to this question is Gwalior Prashasti. Gwalior Prashasti का राइटर था बालादित्य, ग्वालियर प्रशस्ति का राइटर था बालादित्य। ठीक, ये आपको मिलती है नागभट्ट की उपलब्धि, जिसमें संस्कृत में लिखी गई थी ये प्रशस्ति, और इसमें कह रहा है कि प्रतिहार नरेश नागभट्ट ने क्या किया था भैया? उसने बहुत सारे लोगों को हराया था। उसने विदर्भ को जीत लिया था जो कि महाराष्ट्र में है, कलिंग जो कि कहां है, उड़ीसा में, उसे जीत लिया था। ठीक, उसके आगे सारे राजकुमार धाराशाही हो गए थे। कन्नौज के राजा चक्रायुध को हराया था। उसने अनर्त नाम का हिस्सा जीता था जो कि गुजरात में था। तुरुष्क यानी तुर्कों को हराया था, ठीक, और किरात यानी वनवासी लोगों को हराया था। इन लोगों को उसने क्या किया था? पराजित किया था। ठीक, अगला सवाल देखो, निम्नलिखित में कौन सा मद करों के अंतर्गत आता था? जबरन लिया जाने वाला श्रम, भूमि पर लिया जाने वाला कर, सीढ़ियों के इस्तेमाल पर लिया जाने वाला कर, पारिवारिक संपत्ति के उत्तराधिकार पर लिया जाने वाला कर। तो एक और दो, एक दो और चार, एक दो तीन, एक दो तीन चार, बताओ क्या हो जाएगा जवाब? अरे हो जाएगा निशा, घबराओ मत, बताइए। तो चारों सही है। ये सब तमिल भाषा में बहुत सारी प्रशस्तियां मिली, अभिलेख मिले, जिनमें प्रशस्तियां कह रहा हूं, अभिलेख और अनुदान मिले, जिसमें यह है चोल राज्य में, चोल राज्य में 400 से अधिक, 400 से अधिक कर सूचक शब्दों का प्रयोग किया गया है ना। तमिलनाडु में शासन करने वाले चोल वंश के अभिलेखों में 400 से ज्यादा वेट्टी है जो कि जबरन श्रम के रूप में लिया जाता था, और कदमाई है जो कि किसमें लिया जाता था, भू राजस्व में। उसके अलावा बहुत सारे कर थे, ये वाले याद रखिएगा। कदमाई क्या था? कदमाई क्या था? लैंड रेवेन्यू था। कदमाई क्या था बेटा? लैंड रेवेन्यू। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन, कल्हण ने 12वीं सदी में बृहद संस्कृत काव्य की रचना की। कल्हण की यह रचना कश्मीर के राजनीतिक इतिहास को इंगित करती है। क्या हो जाएगा आंसर? क्या हो जाएगा answer? What should be the right answer?
बताओ। ठीक है, option number C, both statements are true. बारहवीं सदी में संस्कृत महाकाव्य लिखा इसने, और सॉरी संस्कृत काव्य लिखा। ये कश्मीर के राजनीतिक इतिहास है। इसमें राजाओं के नीतियों की प्रशंसा प्लस अगर नीतियां गलत हैं तो उनकी आलोचना है, इसलिए यह प्रशस्तियों के विपरीत एक अलग टाइप की रचना मानी गई जिसमें केवल राजा की प्रशंसा के लिए नहीं लिखा गया। ठीक है, अगला देखो, शाला भोग किस प्रकार की भूमि थी? What type of land is Shala Bhog? मंदिरों को दान में दी गई भूमि, पाठशालाओं को दान में दी गई भूमि, जैन संस्थानों को दान में दी गई भूमि, या फिर अंत में कह रहा है ब्राह्मणों को उपहार में दी गई भूमि। बताइए शाला भोग कैसी भूमि थी, बताइए। एक बार सेशन को शेयर करो फिर से फटाफट, बोलो सबको कि आए। What type of land was Shala Bhog? तो क्या था? पाठशाला। पाठशाला से शाला और भोग का मतलब उपभोग के लिए। ठीक है, ये क्या हो जाएगा answer? Land donated to school. मंदिरों को दान में दिया गया देवदान, जैन संस्थानों को तिरुमन कुट्टनी या पल्ली चंदम, ठीक है, सॉरी देवदान को तिरुम तिरुनम टुकनी भी कहते थे, मंदिरों को उपहार में दिया गया। वेलन वगाई गैर ब्राह्मण किसानों की भूमि, बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। ब्रह्मदेय नाम से समझ में आ रहा ब्राह्मणों को दिया गया, शाला भोग नाम से समझ में आ रहा विद्यालय के लिए, और पल्ली चंदम जो है वो जैन संस्थानों को ध्यान ध्यान में दान में दी गई भूमि। ठीक है, चलो अगला देखो, ईश्वर ने जो आदर्श समाज व्यवस्था बनाई है उसके अनुसार स्त्रियों को पुरुषों के अधीन होना चाहिए, यह बात कौन कहेगा? अमीर खुसरो, फक्र मुदब्बिर, जियाउद्दीन बर्नी, मिन्हाजुस सिराज। कौन बोलेगा ये बात? बताओ, जवाब दो, कौन बोलेगा ये बात? ईश्वर ने जो आदर्श समाज व्यवस्था बनाई है उसके अनुसार स्त्रियों को पुरुषों के अधीन होना चाहिए, यह कथन संबंधित है किससे? मिन्हाज उस सिराज रजिया की आलोचना करेगा, रजिया की आलोचना किया था और बोलेगा कि वो रूलिंग के लिए फिट नहीं है। किताब का नाम था तबकात ए नासरी, तबकात ए नासरी। इसीलिए मैंने कहा था कि ये शासक लिंग भेद की बात करते थे, इनको लगता था पुरुषों के अधीन होनी चाहिए स्त्रियां।
अगला, निम्नलिखित में कौन सा कथन इक्ता व्यवस्था के संदर्भ में सत्य है? इक्ता व्यवस्था किसने शुरू की थी? इल्तुतमिश ने। क्यों शुरू की थी? ताकि एडमिनिस्ट्रेशन को अच्छे से संभाला जा सके। इसने 40 सरदारों का संगठन बनाया था, 40 अधिकारियों का संगठन बनाया था, जिसे हम क्या कहते हैं? तुर्क ए चालीसा, तुर्क ए चालीसा। और इक्ता के तहत इसने छोटे छोटे लैंड पार्ट्स में क्या कर दिया? डिवाइड कर दिया। तो कह रहा है इक्ता के प्रमुख को मुक्ति कहा जाता था तथा इसका पद आनुवंशिक नहीं होता था। दूसरा कह रहा है इक्तेदार का प्रमुख कार्य राजस्व की वसूली और शांति व्यवस्था बनाए रखना था। तो बिल्कुल ठीक, दोनों सही है। याद रखिएगा इक्तेदार का पद आनुवंशिक नहीं होता था, इसका पद ट्रांसफर होता था, स्थानांतरित होता था। इक्ते के प्रमुख को इक्तेदार, मुक्ति या वली कहते थे। इसका काम था लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना, इसका काम था रेवेन्यू कलेक्ट करना, इसका काम था पीस बनाए रखना। ठीक, ये सब इसके काम थे। अगला, किस सुल्तान के शासनकाल में राज्य ने भू राजस्व के निर्धारण और वसूली का कार्य अपने हाथ में ले लिया? तो Iltutmish, Alauddin Khilji, Muhammad bin Tughlaq, Sikandar Lodi. During the reign of which sultan did the state take over the work of assessment and collection of land revenue? बताओ क्या होगा answer? What should be the right answer? What should be the right answer? बिल्कुल ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन की खिलजी की तुलना एक अभिलेख में, अलाउद्दीन खिलजी की तुलना एक अभिलेख में मोजेस और सुलेमान से की गई है, मूसा और सुलेमान जैसे शासकों से की गई है। जबकि बलबन की प्रशंसा एक संस्कृत प्रशस्ति में की गई है। बलबन की प्रशंसा संस्कृत प्रशस्ति में की गई है, संस्कृत प्रशस्ति में की गई है। अलाउद्दीन खिलजी ने भूमि की पैमाइश कराई और खराज की मात्रा को बढ़ाकर 50% के आसपास कर दिया था। खराज क्या था? भू राजस्व, लैंड रेवेन्यू था। इसके अलावा इसने घरों पर और चराई पर कर, घरी कर, चरी कर भी लगाया था। अगला है, किस सुल्तान के शासनकाल में दक्षिण भारत को लक्ष्य करके अभियान किए गए? <clears throat> कोई बात नहीं, बाद में देख लेना, आप चले जाओ, खाना बना लो, कोई बात नहीं।
बताइए। खाना बना, कान में लगा के खाना बना लो, क्या हो गया, रोटी तो बनानी होगी। मोबाइल खोसो साड़ी में, कान में लगाओ लीड, हस्बैंड को बोलो ऐसा है तुरंत लेके आओ फटाक से, बहुत जरूरी क्लास चल रही है, और बनाओ एकदम बिंदास खाना बढ़िया सुनते सुनते। बताओ क्या हो जाएगा आंसर? तो आंसर हो जाएगा बी, अलाउद्दीन खिलजी के समय में लक्ष्य करके अभियान किया गया। क्यों भाई? इसको मंगोलों से निपटना था और मंगोलों का सबसे ज्यादा आक्रमण इसी के समय में हुआ था, तो ये सेना बनाएगा और सेना बनाएगा तो पैसा चाहिए, इसलिए ये क्या करेगा, अटैक करेगा। सीरी नाम का फोर्ट भी बनाएगा, गैरिसन बनाएगा। और गैरिसन मैं आपको बता चुका हूं, गैरिसन क्या होता था, फोर्टिफाइड सेटलमेंट होता था, किलेबंद सैनिक बसाव होता था। अगला देखिए, निम्न में से किस सुल्तान ने बाजार पर नियंत्रण रखने के लिए अधिकारियों की नियुक्ति की? बताइए। और ज्यादा दिक्कत है तो मोबाइल ले जाइए हस्बैंड के सामने, मैं बोलता हूं उनको। बताइए, निम्न में से किस सुल्तान ने बाजार पर नियंत्रण रखने के लिए अधिकारियों की नियुक्ति की? Which of the following sultan appointed officer to control the market? किसने किया था यह काम? बिल्कुल ठीक, किसने किया था? अलाउद्दीन खिलजी ने। जिन अधिकारियों को अपॉइंट किया था उसका नाम था शहनाए मंडी, है ना, उनको अपॉइंट किया था। अधिकारी का नाम क्या था? शहनाए मंडी। ठीक है, अगला देखिए, दिल्ली सल्तनत का सर्वाधिक विस्तार किस सुल्तान के काल में हुआ? दिल्ली सल्तनत का सर्वाधिक विस्तार किस सुल्तान के काल में हुआ? इस सुल्तान के काल में 24 प्रांत थे। और यह बात जो आदमी बताता है उसका नाम है शिहाबुद्दीन उमरी। शिहाबुद्दीन उमरी नाम का राइटर था, अमरी या उमरी, जिसने बताया कि इस राजा के काल में 24 प्रांत थे। तो कौन था वो व्यक्ति? मोहम्मद बिन तुगलक। सर्वाधिक विस्तार इसके समय में हुआ था। मुगलों ने अपनी वंशावली का प्रदर्शन किस प्रकार किया? How did Mughals display their genealogy? How did Mughals display their genealogy? नहीं है जरूरत, जब आपने वहां लिया था, आपने अच्छे से पढ़ाई की है तो अपने नोट्स को रिवाइज करिए, बिना मतलब का कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। बताइए, ऑप्शन नंबर सी, चित्र बनवाकर, बिल्कुल सही। हर व्यक्ति तैमूर के साथ चित्र बनवाएगा क्योंकि मुगल अपने आप को तुर्की, मतलब फादर वाली साइड से लोग टर्किश ब्लड वाले थे ना, और तैमूर ने 1398 में दिल्ली पर अटैक किया था, तो मुगल अपने आप को किससे जोड़ेंगे? तैमूरों से जोड़ेंगे। मुगल अपने आप को मंगोलों से जोड़ना, जो मदर वाली साइड से थे वो, उनसे जोड़ना पसंद नहीं करते थे, क्योंकि मंगोलों की इमेज जो थी वो थोड़ी सी लूटपाट करने वाली थी। लगभग यही इमेज उज्बेकों की थी, जिनकी वजह से मुगलों को फरगना छोड़ना, मतलब बाबर को फरगना छोड़ना पड़ा था।
अगला देखो, निम्नलिखित में उन मुगल शासकों की पहचान कीजिए जिनकी माताएं राजपूत परिवारों से थी। हुमायूं, अकबर, अकबर जहांगीर, जहांगीर शाहजहां, शाहजहां औरंगजेब। बताइए क्या हो जाएगा जवाब? ऑप्शन नंबर सी, जहांगीर और शाहजहां। जहांगीर की जो माता थी वो कछवाहा राजपूत थी, कछवाहा राजपूत थी, आमेर के शासक भारमल की बेटी हरखाबाई। और शाहजहां की जो माता थी वो राठौर राजकुमारी थी, राठौर राजकुमारी थी ना। चलिए अगला देखिएगा, निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। अकबर की सुलह ए कुल की नीति सार्वत्रिक शांति पर आधारित थी। सुलह ए कुल की नीति सार्वत्रिक शांति पर आधारित थी। अबुल फजल ने सुलह ए कुल के विचार पर आधारित शासन दृष्टि बनाने में अकबर की मदद की। बताइए क्या हो जाएगा आंसर? सुलह ए कुल का मतलब क्या हो गया? अकबर को यह समझ में आता था कि सारे धर्म जो है वो शांति की बात करते हैं, लेकिन कुछ कट्टर लोग होते हैं जो क्या करते हैं, मतांत मतांधता फैलाने पर जोर देते हैं, अपना रेडिकल नोशन रखते हैं। इसलिए अकबर क्या कहेगा, सुलह ए कुल कि सब लोग शांति से रहो, तो बिल्कुल ठीक। और अबुल फजल ने उसकी ये पॉलिसी बनाने में मदद की थी, क्योंकि सुलह ए कुल की पॉलिसी आपकी आईन अकबरी में मेंशन की गई है। नेक्स्ट देखो, महाभारत का फारसी अनुवाद किस नाम से जाना जाता है? Persian translation of Mahabharata is known as. Mahabharat का फारसी ट्रांसलेशन किस नाम से जाना जाता है? बताओ, पर्शियन ट्रांसलेशन किस नाम से जाना जाता है? रज्मनामा। अकबर ने क्या किया था? अकबर ने मकतब खाना बनवाया था। मकतब खाना का मतलब क्या होता है? Translation department. मकतब खाना का मतलब क्या होता है? ट्रांसलेशन डिपार्टमेंट, अनुवाद अनुवाद वाला डिपार्टमेंट बनवाया था और उसमें बहुत सारे ग्रंथों का क्या हुआ, पर्शियन ट्रांसलेशन हुआ। रामायण का, योग वशिष्ठ, लीलावती, महाभारत। महाभारत का नाम था रज्मनामा। निम्नलिखित में कौन सा कथन बाबर के विषय में सत्य है? उज्बेकों के आक्रमण की वजह से उसे अपनी पैतृक गद्दी छोड़नी पड़ी, यह अभी बताई दिया आपको। और उसने दिल्ली पर अपने राजत्व के जन्मसिद्ध अधिकार का दावा किया। He claimed his birth right over the throne of Delhi.
तो क्या हो जाएगा आंसर? दोनों स्टेटमेंट सही है। उज्बेकों ने ही बाबर को हरा दिया था, इसलिए बाबर को फरगना छोड़ के भागना पड़ा था। तो फरगना से निकल के इंडिया आएगा, पहले काबुल जीतेगा 1504 में। काबुल जीतने के बाद जब वो पानीपत जीत लिया 1526 में इब्राहिम लोदी को हराया, तो उससे पहले उसने इब्राहिम लोदी को यही बात लेटर में लिखी थी कि तुम जिस गद्दी पर बैठे हो वो गद्दी मेरे बाप दादाओं की गद्दी है। 1398 में तैमूर ने अटैक करके ऑलरेडी इसे जीता था और ये हमारे लोग थे, हमारे दादा परदादा थे ना। अगला है, निम्नलिखित में कौन सा कथन अकबरनामा के विषय में सत्य है? अब जरा ध्यान से पढ़िएगा इस सवाल को, मैंने चेंज किया है सवाल में, ध्यान से पढ़ना, सवाल ध्यान से पढ़ना, ठीक। यह पुस्तक तीन जिल्दों में लिखी गई। कौन सी? अकबरनामा तीन जिल्द में लिखी गई। इसकी तीसरी जिल्द का नाम आइन ए अकबरी है। और फिर कह रहा आइन ए अकबरी में अकबर के पूर्वजों का वर्णन दिया हुआ है। यार भवानी सर को बोलो, उनको बोला था मैंने साढ़े आठ से शुरू करेंगे, बोलो उनको, तेजस्विनी जाके बोलो कि आपको सर कह रहे हैं साढ़े आठ बजे से शुरू करना है। क्या हो जाएगा? तो तीसरा कह रहा आइन ए अकबरी में अकबर के पूर्वजों का वर्णन है, ये वाला स्टेटमेंट गलत है। तो answer to this question is one and two. क्यों? ये जो तीसरी जिल्द है उसका नाम आइन ए अकबरी है और आइन ए अकबरी में अकबर के प्रशासन के बारे में बताया गया है, अकबर के समय में क्या टैक्स वैक्स लगता था उसके बारे में बताया गया है, स्टैटिस्टिकल रेवेन्यू जो है वो उसके बारे में सब कुछ बताया गया है। याद रखिएगा अकबरनामा के तीन जिल्द हैं। पहली जिल्द में अकबर के पूर्वजों का वर्णन है, जो दूसरी जिल्द है दूसरी जिल्द में अकबर के शासनकाल का इतिहास है, जो तीसरी जिल्द है जिसका नाम है आइन ए अकबरी उसमें अकबर के एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में बताया गया है। यहां तक कि फसलों का या जो भी वस्तुएं होती थी उनका सांख्यिकी विवरण तक दिया गया हुआ है उसके अंदर। ठीक, अगला, अकबर के राजस्व मंत्री का क्या नाम था? रेवेन्यू मिनिस्टर का, जिसने दहसाला सिस्टम लाया था, दहसाला प्रणाली दी थी जिसमें रेवेन्यू फिक्स कर दिया जाता था दस सालों के लिए, उसका क्या नाम था? उसका क्या नाम था बताओ?
तो ऑप्शन नंबर सी टोडरमल, बिल्कुल ठीक, टोडरमल उसका रेवेन्यू मिनिस्टर था। अगला देखो, निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? मनसबदार पद में दो पदों का इस्तेमाल किया गया, जात और सवार, बिल्कुल ठीक है। मनसबदार में जात और सवार इस्तेमाल होते थे, दो पद इस्तेमाल होते थे। जात मनसबदार की पद और प्रतिष्ठा को बताता था, पद प्रतिष्ठा बताता था। सवार क्या बताता था? <clears throat> सैन्य उत्तरदायित्व बताता था, कह रहा है सैन्य उत्तरदायित्व बताता था। और इक्तेदारों की तरह मनसबदार भी अपने इलाकों पे प्रशासन करते थे, बस ये वाली बात गलत है। क्यों? मनसबदार का बस इतना समझ लो, मनसबदार का अपने इलाके में होना जरूरी नहीं था, वो अपना रिप्रेजेंटेटिव भी भेज सकता था। तो मनसबदार रिप्रेजेंटेटिव के थ्रू भी शासन कर सकता था, ठीक है। बाकी जात और सवार होंगे, मनसबदार का जो पोस्ट होगा वो ट्रांसफर भी हो सकता था, तो आनुवांशिक पद नहीं था। जात बताता था पद प्रतिष्ठा वेतन, सैन्य उत्तरदायित्व को सवार की संख्या बताती थी। ये टेन के मल्टीपल में देते थे, जैसे पांच हजार जात और पांच हजार सवार। बाकी और डिटेल में जानना है तो आप सीरीज में देख सकते हैं, पूरा अच्छे से समझा रखा है। टांडा क्या था? What was Tanda? Madhya Bharat की जनजाति, व्यापारी खाना बदोशों का काफिला, जनजातियों द्वारा इस्तेमाल की जाने वाली गाड़ी, पश्चिमी भारत की योद्धा जनजाति। बताइए टांडा क्या था भाई, बताओ। What was Tanda? तो व्यापारी खाना बदोशों का काफिला, बिल्कुल ठीक, व्यापारी खाना बदोशों का काफिला, ठीक है। अगला देखिए, गोंड जनजाति का उल्लेख निम्न में किस पुस्तक में लिखा गया है कि गोंड राज्य में सत्तर हजार गांव थे? तुजुक ए बाबरी, अकबरनामा, किताबुल हिंद, Tuzuk e Jahangiri. In which of the following book it is mentioned about the Gond tribe that there were seventy thousand villages in the Gond state? किस राज्य में बताया है बताइए, बताइएगा, जवाब दीजिएगा। किसमें बताया गया है? याद रखना, जब भी ये क्वेश्चन आ जाए, गोंड राज्य में सत्तर हजार गांव थे, इनको बांटा गया था किसमें? चौरासी, बताया था ना, चौरासी गांव की एक यूनिट बनती थी, फिर बारह बारह गांव का डिवीजन था जिन्हें बरहोत कहते थे, ठीक, आयुष सर का गांव है ना बड़ौत में, तो बरहौत का ही बिगड़ा हुआ नाम है ना, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? अकबरनामा। ठीक, अबुल फजल ने लिखा था। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? Which of the following statement is not true. Ahom जनजाति तेरहवीं सदी के दौरान म्यांमार से आकर ब्रह्मपुत्र घाटी में बस गई। अहोमों ने भुइयां का दमन कर नए राज्य की स्थापना की। 1530 के दशक में अहोमों ने अग्नेयास्त्रों का इस्तेमाल किया। और फिर कह रहा अहोम राज्य कुलों में विभाजित था जिन्हें पाइक कहा जाता था। बताओ, अहोम राज्य कुलों में विभाजित था जिन्हें पाइक कहा जाता था, बताइए क्या हो जाएगा आंसर? अहोम राज्य कुलों में विभाजित था जिन्हें पाइक कहा जाता था, यह सत्य नहीं है ना। क्यों? पाइक नहीं कहते थे, खेल बोलते थे। क्या बोलते थे? खेल बोलते थे। पाइक जो होते थे वो होते थे बंधुआ मजदूर, बंधुआ मजदूर होते थे जिनसे काम कराया जाता था। अहोम राज्य ऐसी बंधुआ मजदूरी इनका मेन क्या था? ऑक्यूपेशन था। ये म्यांमार से आकर ब्रह्मपुत्र घाटी में बसे थे। इन्होंने यहाँ के लोगों का दमन करके अपनी पावर बना ली थी और ये लोग बहुत पहले ही फायर आर्म शुरू कर दिए थे। ठीक, अगला है, निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन सत्य है? सातवीं से नवीं शताब्दियों के बीच, ठीक, सातवीं से नौवीं शताब्दी के बीच कुछ नए धार्मिक आंदोलनों का प्रादुर्भाव हुआ जिनका नेतृत्व नयनारों और अलवारों ने किया। दूसरा कह रहा है ये बौद्धों और जैनों के कटु आलोचक थे तथा शिव और विष्णु के प्रति सच्चे प्रेम को मुक्ति का मार्ग बताते थे। Which of the following statement is true? Some new religious, ये अब हम लोग सेवेंथ के एंड की तरफ बढ़ रहे हैं बेटा, सिक्स्थ करा दिया था, सेवेंथ के एंड की तरफ बढ़ रहे हैं। बोथ आर ट्रू ना। अलवार और नयनारों ने याद रखना बौद्ध और जैनों की आलोचना की। नयनार जो है वो शिव की पूजा की बात करेंगे और अलवार जो है वो विष्णु की पूजा की बात करेंगे, और इन लोगों को इंस्पिरेशन मिलेगी संगम साहित्य के गीतों से। ठीक, अगला देखो, अलवार संतों के गीतों का संकलन किस या किन ग्रंथों में किया गया है? In which text text is are the compilation of song of Alwara saint. Alwar संतों के भक्ति गीतों का संग्रह बताइए।
अलवारों, अलवार संतों के गीतों का संकलन किन ग्रंथों में है? अरे डी वालों थम जाओ, सवाल में चेंज तो देख लो। अलवार संतों के गीत तेवरम और तिरुवाचकम नयनारों का है, और दिव्य प्रबंधम किसका है? अलवार संतों का। तो answer to this question is option number A. इतना तेजी में हो कि सवाल भी नहीं पढ़ रहे हो और ऐसे ही गलत करके आ जाओगे एग्जाम में। ठीक, तिरसठ नयनार सेंट थे, ये अलग अलग जातियों से थे, उच्च निम्न हर तरह की जातियां थी इनमें। सर्वाधिक प्रसिद्ध जो थे उनमें नयनारों में कौन कौन? अप्पार, संबंदर, सुंदरार, मणिक वासग्गर। इनके गीतों के दो संकलन हैं, तेवरम और तिरुवाचकम। और अगर हम बात करें अलवार संतों की तो ये संख्या में बारह हैं। ये लोग भी अलग अलग पृष्ठभूमि से थे। सर्वाधिक प्रसिद्ध की बात करें तो पेरिय अलवार और उनकी पुत्री अंदाल। तो याद रखिएगा, महिला अलवार संत, महिला अलवार संत कौन थी? अंदाल। पेरी अलवार की बेटी थी। तोंडर डिपोडी अलवार और नम्मालवार, इनके गीत दिव्य प्रबंधम नाम के रचना में संकलित हैं। तो अलवारों का दिव्य प्रबंधम और नयनारों का तेवरम और तिरुवाचकम। ठीक है, अगला देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। Consider the following statement. Bharat के सर्वाधिक प्रभावशाली दार्शनिकों में से एक शंकर का जन्म आठवीं शताब्दी में केरल प्रदेश में हुआ। आठवीं शताब्दी में केरल प्रदेश में हुआ। ठीक है, ठीक है भाई। वो अद्वैतवाद के समर्थक थे जिनके अनुसार जीवात्मा और परमात्मा दोनों एक ही हैं। तो केरल में हुआ था शंकराचार्य का जन्म। शंकराचार्य ने अद्वैतवाद बोला जिसका मतलब था थ्योरी ऑफ वननेस, यानी soul and universal soul are the one. Next है, रामानुज विष्णु भक्त के अनुसार मोक्ष प्राप्त करने का उपाय विष्णु के प्रति अनन्य भक्ति भाव। रामानुज के अनुसार, ठीक है, रामानुज के अनुसार मोक्ष प्राप्त करने का उपाय विष्णु के प्रति भक्ति भाव रखना था। और फिर कह रहा रामानुज ने विशिष्टाद्वैत के सिद्धांत को प्रतिपादित किया था। रामानुज का जन्म हुआ था तमिलनाडु में।
कितनी सेंचुरी में? इलेवेंथ सेंचुरी में। कितनी सेंचुरी में? इलेवेंथ सेंचुरी में, ठीक, ग्यारहवीं सदी में। और दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल क्या है? सही है, ठीक। याद रखना अद्वैतवाद कौन दिया था, इस क्वेश्चन को कराने का क्या मीनिंग था हमारा, कि तुमको ये याद रहे बात कि अद्वैतवाद दिया था शंकराचार्य ने, उनका जन्म हुआ था केरल में आठवीं सदी में। अद्वैतवाद में कहा गया जीवात्मा और परमात्मा एक हैं, ठीक। रामानुज का जन्म हुआ तमिलनाडु में ग्यारहवीं सदी में। इन्होंने विशिष्टाद्वैत का सिद्धांत दिया, जिसका मतलब होता है आत्मा और ब्रह्म एक हैं, परंतु आत्मा की अपनी भी एक सत्ता होती है। रामानुज ने जो बात की, कहा मोक्ष प्राप्त करने के लिए भक्ति मार्ग चाहिए। शंकराचार्य ने बोला कि मोक्ष प्राप्त करने के लिए ज्ञान मार्ग चाहिए, ठीक है। रामानुज किसकी भक्ति की बात करेंगे? विष्णु की भक्ति की बात करेंगे, ठीक है। चलो अगला देखो, वीर शैव आंदोलन बारहवीं सदी के मध्य में किस राज्य में प्रारंभ हुआ था? In which state Veer Shaivite movement in the middle of twelfth century? बताइए सर। क्या शंकर असम में भी थे? हाँ, वो पंद्रहवीं सदी के हैं, अभी है उन पे भी सवाल है। शंकर फिफ्टीन सेंचुरी वाले हैं, पंद्रहवीं सदी वाले, वो उन पर भी क्वेश्चन है। वो नामघर बनाएंगे और चैतन्य की पूजा करेंगे। नहीं पूछा है क्या? नहीं पूछा है, अच्छा तो नाइदर वन, अरे तो नहीं पूछा है तो लगा लो ना यार, नहीं पूछ रहा है तो लगा लो भाई, इतना क्या उसमें, नाइदर वन नॉट टू लगा लो, ठीक। अगला देखो तो क्या हो जाएगा? कर्नाटक। कर्नाटक में वीरशैव संस्थापक थे बसवन्ना। संस्थापक कौन थे? बसवन्ना, ठीक। संस्थापक कौन थे? बसवन्ना। बसवन्ना का वीरशैववाद क्या है? बसवन्ना का जो वीरशैववाद है उसमें बसवन्ना है, अलम्मा प्रभु हैं और अक्क महादेवी जैसी स्त्री संत हैं उसमें। उसमें वीरशैववाद आंदोलन में बारहवीं सदी में ये चल रहा है, कर्नाटक में प्रारंभ हुआ। इसमें सभी व्यक्तियों के समानता की बात की गई, नारी के प्रति व्यवहार और जाति व्यवहार की बात की गई, ब्राह्मणवादी विचारधारा के विरुद्ध तर्क दिया गया और कर्मकांडों और मूर्ति पूजा के ये लोग क्या थे? विरोधी थे। कर्मकांडों और मूर्ति पूजा के ये क्या थे? विरोधी थे, ठीक है। अगला देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? महाराष्ट्र के ज्ञानेश्वर, नामदेव, एकनाथ, तुकाराम जैसे वैष्णव संत कवि भगवान विट्ठल के उपासक थे और कह रहा है इन्होंने भगवान विट्ठल की आराधना की तथा वरकरी संप्रदाय को जन्म दिया। इन्होंने अपना केंद्र पंढरपुर में स्थापित किया। इन्होंने अपना केंद्र कहां स्थापित किया? पंढरपुर में स्थापित किया था। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, एक, दो और तीन। ध्यान से सुन लो, महाराष्ट्र में किसकी उपासना होगी? विट्ठल की उपासना होगी। संतों में आ जाएंगे ज्ञानेश्वर, नामदेव, एकनाथ, तुकाराम, ये सब के सब वैष्णव संत हैं। ये क्या करेंगे? विट्ठल की आराधना करेंगे और एक संप्रदाय पैदा होगा जिन्हें वरकरी बोलते हैं। तो साल में एक बार घूमने घामने जाएंगे अपने सेंटर में, जो कहां बनेगा? पंढरपुर में। ठीक, कहां बनेगा? पंढरपुर में। इसी में महाराष्ट्र से जब गुजरात में जाओगे तो गुजरात में वहां पर नरसी मेहता आ जाएंगे, और नरसी मेहता वही व्यक्ति थे जिन्होंने क्या लिखा था? वैष्णव जन तो तेने कहिए, जो गांधी जी का प्रिय गीत भी था, वैष्णव जन तो तेने कहिए पीर पराई जाने रे। अगला देखिए, निम्न में से कौन सा सही सुमेलित है? Which of the following is correctly match. ध्यान से पढ़िएगा सवाल को, ध्यान से पढ़िएगा सवाल को, ध्यान से पढ़िएगा। क्या कह रहा है सवाल में? निम्न में कौन सा सही सुमेलित है? जिक्र कह रहा है नाम का जपना। भवानी सर ने शुरू कर दी क्लास, चलो ठीक है मैं बंद कर देता हूं तीन सवाल करा के। जिक्र नाम का जपना, समा क्या कहते थे? गाना ना, सॉन्ग वॉन्ग को समा, और रक्स होता था डांस। ठीक, तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जिक्र का मतलब हो गया चैंटिंग नेम्स, समा हो गया सॉन्ग, रक्स हो गया डांस। 98 नंबर क्वेश्चन कह रहा है निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? खानका सूफी संतों के निवास स्थान को कहा जाता था। सूफी संतों का समाधि स्थल दरगाह कहलाता था। ध्यान से सुन लो, खानकाह क्या था? निवास स्थान। समाधि स्थल क्या था? दरगाह। सूफी टीचर्स को औलिया या पीर कहते थे और मुरीद कहते थे सूफी संतों के शिष्यों को। तो कह रहा केवल एक दो तीन, एक तीन चार, एक तीन, एक दो तीन चार। तो याद रखना ये आपका एक दो तीन चार सारा हो जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां से एक क्वेश्चन आना ही आना है। ठीक है, अगला देखिए क्या कह रहा है भैया। तुलसीदास ने साकार ब्रह्म की उपासना राम के रूप में की। उन्होंने अवधी भाषा में रामचरितमानस की रचना की, जो भक्ति भाव और साहित्य दोनों ही दृष्टि से महत्वपूर्ण है। बताओ, तुलसीदास ने साकार ब्रह्म की उपासना राम के रूप में की और फिर कह रहा है कि उन्होंने अवधी भाषा में रामचरितमानस की रचना की। तो क्या हो जाएगा? दोनों सही है। रामचरितमानस किसमें लिखी गई है? अवधी में लिखी गई है। और तुलसीदास ने सगुण भक्ति धारा के थे, ये तो साकार ब्रह्म था, और सगुण में भी किसका? राम भक्ति शाखा के, तो बिल्कुल ठीक है। तुलसीदास की ये जो रचना है भक्ति भाव की दृष्टि से तो मानी जाती है, one of the best book in the world, literary point of view से भी इसको माना जाता है। ठीक है, और कह रहा है असम में शंकर देव ने विष्णु की भक्ति पर बल दिया और असमिया भाषा में कविताएं तथा नाटक लिखे।
उन्होंने नामघर पाठ स्थापित करने की पद्धति चलाई। अब ये जो शंकर देव हैं असम में, ये भी शंकर देव हैं, पर ये हैं फिफ्टींथ सेंचुरी के, पंद्रहवीं सदी के। ये वाले जो असम के शंकर देव हैं ये विष्णु के उपासक हैं। ये किसके उपासक हैं? विष्णु के उपासक हैं। किसके उपासक हैं ये? विष्णु के उपासक। ठीक है, उन्होंने नामघर, कविता पाठ और प्रार्थना गृह स्थापित करने की पद्धति चलाई। तो answer to this question is option number C. ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, क्लियर है। चलो अगला देखो, निम्नलिखित संतों में से किसने गीत गोविंद की रचना की? Who among the following saints composed Geet Govind? Shankardev, Jaydev, Kalidas, Tulsidas. बताइए। शंकरदेव, जयदेव, कालिदास, तुलसीदास, बताइए क्या हो जाएगा आंसर? तो जयदेव ने गीत गोविंद लिखी। ठीक है, भाषा क्या थी? संस्कृत। भाषा क्या थी? संस्कृत। खासियत क्या है? इसको बढ़िया राग में लिखा गया है, हर एक छंद जो है स्पेशल राग है, स्पेशल ताल है इसकी। ठीक, बहुत ही विस्मरणीय तरीके से लिखा गया है। नेक्स्ट कह रहा है निम्न कथनों में कौन सा सत्य नहीं है? बाबा गुरु नानक का जन्म तलवंडी नाना साहब पाकिस्तान में हुआ था। बाबा गुरु नानक ने करतारपुर में अपना केंद्र स्थापित किया। बाबा गुरु नानक ने उपासना और धार्मिक कार्यों के लिए जो जगह नियुक्त की उसे धर्मशाल कहा गया। गुरु नानक की मृत्यु के पश्चात उनके अनुयायियों ने उनका उत्तराधिकारी चुना। क्या होगा आंसर? क्या हो जाएगा answer? What should be the right answer? Bhavani sir क्या पढ़ाते हैं? भवानी सर बेटा ईवीएस पढ़ाते हैं। यार मैंने उनको बोला था कि सर मेरे को कितने देर से चल रही है सर की क्लास? चलो कोई नहीं, बस खत्म कर लो इसको, मिडीवल तक कर लो। Option number D is the right answer. क्यों? गुरु नानक ने अपने जीवन काल में ही अपना उत्तराधिकारी घोषित किया था, तो मृत्यु के पश्चात नहीं हुआ था, जीवन काल में ही उन्होंने लहना को, लहना जो था वो बाद में गुरु अंगद के नाम से फेमस हुआ ना, गुरु अंगद के नाम से फेमस हुए थे। ठीक है, लीला तिलकम का विषय क्या है? What is the subject of Leela Tilakam? राजाओं की कहानी, राजाओं की कहानी, संस्कृत व्याकरण, काव्यशास्त्र, नाट्य विद्याएं या फिर चिकित्सा। लीला तिलकम क्या है?
तो लीला तिलकम क्या है? संस्कृत व्याकरण और काव्यशास्त्र। लीला तिलकम का मतलब हो गया कि इसमें संस्कृत भाषा भी है और इसमें तमिल भाषा का भी उल्लेख किया गया है, दोनों भाषाओं का इस्तेमाल करके लिखा गया है। गंग वंश के किस शासक ने अपना राज्य जगन्नाथ को सौंपकर स्वयं को उसका प्रतिनिधि घोषित किया? ये पता नहीं क्यों मुझे लग रहा है कि ये क्वेश्चन इस बार आएगा ऑफलाइन वाले पेपर में। बताओ बेटा, प्रीवियस ईयर तुमको सारा का सारा जो है मेरी प्लेलिस्ट के अंदर मिल जाएगा, ठीक है। पेडागोजी करवाइए, ऑलरेडी तीन क्लास करा रखी है, आप प्लेलिस्ट में देख सकती हैं, कल ही ली है एक क्लास। <clears throat> तो answer to this question is, याद रखना ऑप्शन नंबर डी, अनंग भीम तृतीय, ठीक है। उसने खुद अपना राज्य जगन्नाथ को दे दिया। जगन्नाथ जो कि ट्राइबल लीडर, ट्राइबल गॉड थे, बाद में इन्हें विष्णु का रूप मान लिया गया, पूरे जगत के स्वामी, ठीक है। और इनका मंदिर वंदिर भी उड़ीसा के अंदर बनेगा। मैनमती और गोपीचंद्र के गीत किस साहित्य का भाग माने जाते हैं? The songs of Mainmati and Gopichandra are considered a part of which. देखो मैं एक बार फिर बता दे रहा हूं, पार्ट फोर से लेकर पार्ट ट्वेंटी टू तक आपको क्लास सिक्स्थ की मेरी कंप्लीट एनसीईआरटी का डिस्कशन मिल जाएगा, हिस्ट्री, पॉलिटी और ज्योग्राफी। और एनसीईआरटी फिल्टर सीरीज के पार्ट 23 से लेकर 42 तक आपको क्लास सेवेंथ का कंप्लीट डिस्कशन मिल जाएगा, हिस्ट्री, पॉलिटी और ज्योग्राफी का। फिर पार्ट 43 से मॉडर्न इंडिया हिस्ट्री शुरू हुई है, जो कि पार्ट 52 तक गई है, यानी 10 क्लासेस में, और 53 से क्लास एट्थ की पॉलिटी चल रही है। पार्ट 53 और 54 अभी दो पार्ट लिया है मैंने, जिसमें मैं एट्थ क्लास का आपको क्या करा रहा हूं, पॉलिटी करा रहा हूं। शुरू के चार चैप्टर हमने पांच चैप्टर डिस्कस इसमें कर लिए, मंडे को उसके आगे यानी पॉलिटी कंप्लीट होगी मंडे वाले यानी कल वाली क्लास में। तो अगर आप ऐसे देखना चाहें तो देख सकते हैं। यहां पे आंसर हो जाएगा नाथ साहित्य, नाथ लिटरेचर। इसको बहुत ध्यान से पढ़ लीजिएगा, यहां से सवाल आएगा। बंगाल में जो प्रारंभिक साहित्य है उनको दो श्रेणियों में हम बांट सकते हैं, ठीक। एक श्रेणी जो संस्कृत की ऋणी है और दूसरी उससे इंडिपेंडेंट है जो लोकल लैंग्वेज में है। पहली श्रेणी संस्कृत महाकाव्यों के अनुवाद, जिन्हें मंगल काव्य कहा गया, उनसे रिलेटेड है, और भक्ति साहित्य जैसे गौड़ीय वैष्णव आंदोलन के नेता श्री चैतन्य देव की जीवनी, ये सब उसके अंदर शामिल है। दूसरी श्रेणी में नाथ साहित्य शामिल है, जैसे मैनमती गोपीचंद्र के गीत, धर्म ठाकुर की पूजा से संबंधित कहानियां, परी कथाएं, लोक कथाएं, गाता गीत, ठीक है। ये इनमें लोकल लैंग्वेज का इस्तेमाल किया गया है। अगला देखो, किन किन स्थानों पर आमेर के सवाई राजा जयसिंह ने जंतर मंतर स्थापित किए थे? सवाई राजा जयसिंह ने जंतर मंतर स्थापित किए थे किन किन स्थानों पे, बताइए।
आमेर के सवाई राजा जयसिंह ने। प्लीज सर SST pedagogy करा, बेटा तीन क्लासेस ऑलरेडी करा रखी, उनको देख लिया है, अभी तो और करानी है ना, कराऊंगा ना, काहे परेशान हो। तो इसका आंसर हो जाएगा पांचों जगह पे, ठीक है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। ठीक, अगला, गुरु गोविंद सिंह के बाद किसने खालसा का नेतृत्व संभाला था? आपको पता है कि जहांगीर के काल में एक सिख गुरु को मृत्युदंड दिया गया जिनका नाम था गुरु अर्जन देव, गुरु अर्जन देव या अर्जुन देव भी कह देते हैं। और फिर औरंगजेब के समय में, फिर औरंगजेब के समय में एक और सिख मृत्यु को दंड दिया गया जिनका नाम था, सिख गुरु को मृत्युदंड दिया गया जिनका नाम था गुरु तेग बहादुर। इन दोनों घटनाओं के बाद गुरु तेग बहादुर के बेटे अगले गुरु बने जिनका नाम था गुरु गोविंद सिंह, और इन्होंने सिखों का राजनीतिकरण करके दल खालसा बनाया, खालसा पंथ बनाया 1699 में, और औरंगजेब के विरुद्ध विद्रोह कर दिया। उनकी डेथ के बाद बंदा बहादुर ने यह विद्रोह का नेतृत्व संभाला था। ठीक, गुरु गोविंद सिंह ने गुरु ग्रंथ साहब को अंतिम गुरु के तौर पे क्या कर दिया था, अपॉइंट कर दिया था। ठीक है, चलिए अगला देखिएगा, महाराजा रणजीत सिंह ने अपनी राजधानी कहां स्थापित की थी? अमृतसर, लाहौर, पेशावर, काबुल। 1799 में महाराजा रणजीत सिंह ने अपनी कैपिटल स्टैब्लिश की कहां पर? तो कौन सी कैपिटल इनकी स्टैब्लिश हुई, कहां पर हुई? तो लाहौर में, बिल्कुल ठीक, कहां पर? लाहौर में। अगला सवाल देखो, 18वीं सदी के स्वतंत्र राज्यों में कौन सा सही सुमेलित है? मुगल एम्पायर के धीरे धीरे कमजोर होने की वजह से 1707 में औरंगजेब की डेथ हुई। 1707 में औरंगजेब की मृत्यु हुई और औरंगजेब की मृत्यु के बाद छोटे छोटे कई सारे क्या बने, स्टेट बने। उनमें ये तीन बड़े इंपॉर्टेंट थे, जिसमें बंगाल के इंडिपेंडेंट फाउंडर कौन था? मुर्शीद कुली खान। अवध का था सादत खान, जिसकी टाइटल थी बरहान उल मुल्क, बरहान उल मुल्क। और फिर हैदराबाद में आसफ जाह, जिसकी टाइटल थी निजाम, निजाम उल मुल्क। यानी तीनों के तीनों सही हैं। यहां से सवाल आएगा, बंगाल का फाउंडर मुर्शीद कुली खां, अवध का फाउंडर सादत खां बरहान उल मुल्क, हैदराबाद का फाउंडर निजाम उल मुल्क आसफ जाह, चिनकिलिच खान इसका ओरिजिनल नाम था। अगला सवाल देखिए, निम्न में से कौन भारतीय इतिहास का प्रथम गवर्नर जनरल था? अब हम आगे किस पे? मॉडर्न पे। ठीक, भारतीय इतिहास का प्रथम गवर्नर जनरल था अरे तो क्यों ले रहे हैं क्लास, उनको 102 डिग्री फीवर है तो कसम से मतलब गजब हालत है। मैं पढ़ा तो रहा हूं, छोड़ देते क्लास। निम्न में से कौन भारतीय इतिहास का प्रथम गवर्नर जनरल था? तो भारत के इतिहास का प्रथम गवर्नर जनरल कौन होगा? वॉरेन हेस्टिंग्स। और विलियम बेंटिक क्या होगा? भारत प्रथम, भारत का प्रथम गवर्नर जनरल। अरे यार, भारतीय गवर्नर जनरल है ना, 1833 के चार्टर एक्ट से, 1833 के चार्टर एक्ट से पूरे भारत के लिए गवर्नर जनरल बना दिया गया। तो भारत का गवर्नर जनरल कौन हो जाएगा? भारत का गवर्नर जनरल कौन हो जाएगा? भारत का governor general William Bentinck. Warren Hastings प्रथम गवर्नर जनरल था, या बंगाल का भी कह सकते हैं, बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट से। और लॉर्ड कैनिंग हो जाएगा प्रथम वायसरॉय, प्रथम वायसरॉय 1858 के चार्टर एक्ट से, ठीक। और प्रथम भारतीय जो गवर्नर जनरल बना या आजादी के बाद पहला गवर्नर जनरल जो भारत का बनेगा वो थे सी राजगोपालाचारी, सी राजगोपालाचारी, ठीक, सी राजगोपालाचारी, ठीक है। तो यहां पे आंसर क्या हो जाएगा? Warren Hastings. रॉबर्ट क्लाइव पहला गवर्नर था, पहला गवर्नर था बंगाल का, पहला गवर्नर था बंगाल का, ठीक। अगला देखो, चलो एक काम करो, रहने दो इसको, हम करा देंगे किसी दिन और, ठीक है, पढ़ाने दो सर को, पढ़ा रहे हैं तो। अब हाँ, जो लोग मॉडर्न इंडिया का देखना चाहते हैं, मॉडर्न इंडिया अगर आप शुरू करना चाहते हैं, मतलब क्लास एट्थ शुरू करना चाहते हैं, आप एनसीईआरटी फिल्टर सीरीज पार्ट 43 से स्टार्ट करिए, तो आपको पार्ट 43 से 52 तक कंप्लीट आपको एट्थ क्लास की हिस्ट्री मिल जाएगी, ठीक है। आपको करना क्या है, आप जाओ सीधे वाईटी के ऊपर, ठीक है, और वाईटी के ऊपर जाओ, वाईटी के ऊपर आप टाइप करो क्या, चल भाई हद हो गई यार, नहीं चल रहा है, चलो कोई नहीं। तो इसमें जाके आप जो है ना प्लेलिस्ट में देखना, teachers adda पे प्लेलिस्ट में देखना तो तुमको मिल जाएगा प्लेलिस्ट में, ठीक। यहाँ तो एसएससी वाला खुला हुआ है, ठीक है। बहुत मुसीबत है ये फैक्ट। तो प्लेलिस्ट पे जाके देखना, teachers adda पे प्लेलिस्ट में जाना, चौथे नंबर पे CTET प्रिपरेशन में मेरी प्लेलिस्ट है, उसमें जाके आप देख लेना। मॉडर्न इंडिया वाली वैसे तुम चाहो तो जो मैराथन मैंने और नवनीत सर ने ली थी उसमें मैंने मॉडर्न इंडिया को रिवाइज करा रखा है, तुम तब तक वो देख लो। इसको किसी दिन हम पूरा एक एट्थ क्लास वाला आपको करा देंगे, ठीक है। चलो ठीक है, फिर आज के लिए इतना ही। टाटा बाय बाय, नमस्कार। सेशन पसंद आया हो तो लाइक वाइक कर देना भाई, ठीक है।